Very good morning to all of you. Study I Q I S Hindi पे आप सबका स्वागत है। एक बार फटाफट बता दो भाई, आवाज़ आ रही है मेरी? और वीडियो को शेयर कर दो फटाफट, क्योंकि ये काफ़ी मतलब जिसे मैं बोल सकती हूँ कि काफ़ी वेट किया है इस वीडियो के लिए आप लोगों ने। मैंने जीएस के तीन पेपर समझा दिए हैं अच्छे से। आ, हमारा फोर्थ पेपर बचा हुआ था और काफ़ी डिमांड भी इस की आ रही थी कि मैम फोर्थ पेपर का सिलेबस को डिटेल से बता दीजिए, क्योंकि काफ़ी समस्या होती है, है ना, जब हम सिलेबस देखते हैं यूपीएससी का तो उसमें काफ़ी ब्रीफ में चीज़ें दी हुई होती है। हालांकि एथिक्स में काफ़ी कुछ डिटेल में बताया हुआ है, लेकिन हम इसको काफ़ी डिकोड करके पढ़ने का प्रयास करेंगे कि आखिर हमें एथिक्स में पढ़ना क्या क्या है। ठीक है, तो एक बार मुझे फटाफट बता दीजिए क्या आप लोगों को मेरी आवाज़ आ रही है? हम अपने सेशन की शुरुआत करें। किसी ने भी नहीं बोला है अभी तक कि हाँ मैम सब कुछ सही है, सब कुछ सही है, मतलब डन बोल दो यार। ठीक है, जय श्री राम, राम राम, गुड मॉर्निंग है, मतलब ठीक है, चलो बहुत बढ़िया, फटाफट शुरू कर लेते हैं। आज की क्लास में हम एथिक्स के सिलेबस को डिकोड करेंगे बहुत अच्छे से। साथ ही समझ सुन लो ध्यान से, एथिक्स के सिलेबस को डिटेल से समझने के साथ साथ हम एक स्ट्रेटेजी भी डिस्कस करेंगे कि आखिर एथिक्स पे हमारी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। मैं आप लोगों को ना कुछ चार पांच गूढ़ बातें बताऊंगी जिनको आपको करना ही करना है, और यदि ये आपने कर लिया तो फिर एथिक्स में नैया पार लगना तय है, ध्यान रखना, लेकिन वो करना पड़ेगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम शुरुआत कर लेते हैं इस बात से कि आज बैच शुरू होने वाला है study I Q I S Hindi का। लास्ट डेट है एडमिशन लेने की, यानी आज से बैच शुरू हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगर आप एक समयबद्ध तरीके से तैयारी करना चाहते हैं तो निश्चित तौर पे इस बैच से आपको जुड़ना चाहिए। यदि आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो कोड यूज करना है L D live, L D L I V E, L D live code के साथ ये कंप्लीट P to I batch, यानी प्रीलिम्स से लेके इंटरव्यू तक की पूरी प्रिपरेशन आपको मात्र उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे में कराई जाएगी, जिसमें आपका पीटी, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ इंक्लूड होगा। ठीक है, कोड याद रखना है एल डी लाइव। इसके साथ ही दोस्तों आप मेरे से जुड़ सकते हैं मेरे Telegram channel Lalita Dahiya academy पे। टेलीग्राम चैनल आ, मेरी सारी क्लासेस की पीडीएफ, जैसे ये सिलेबस है तो इसकी पीडीएफ भी आपको इसी टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। आप इंस्टाग्राम, फेसबुक पेज पे भी इन आईडीज पे मेरे से जुड़ सकते हैं। ठीक है, अभी ऑप्शनल के बारे में मत पूछो, अभी पहले इसके बारे में पूछो जो हम पढ़ रहे हैं, इस पे ध्यान दो पहले। देखो सबसे पहले हम एथिक्स की बात करें कि एथिक्स का जो नाम है, मतलब पूरे पेपर का नाम क्या है, तो तीन चीजें हमें देखने को मिलती हैं, एथिक्स, इंटीग्रिटी एंड एप्टीट्यूड। जिसे हम यदि हिंदी में देखें तो एथिक्स मतलब नैतिकता, इंटीग्रिटी मतलब सत्यनिष्ठता और एप्टीट्यूड मतलब अभिरुचि। एप्टीट्यूड को योग्यता भी बोला जाता है, कौशल भी बोला जाता है और अभिरुचि भी बोला जाता है। ध्यान रखिएगा, इसलिए मैंने सिलेबस में क्या किया है, जो थोड़ी सी क्लिष्ट शब्दावलियां हैं, कठिन शब्दावलियां हैं, उनका इंग्लिश टर्म भी दे दिया है, क्योंकि जब आप उनको इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेट करोगे ना तो लगभग समान ही आपको मिलेगा। तो इसलिए मैंने डिफ्रेंशिएट करने के लिए इंग्लिश टर्म्स भी साथ साथ दे दी हैं ताकि आप लोगों की समझ अच्छे से बने। यदि दोस्तों हम एथिक्स, इंटीग्रिटी एंड एप्टीट्यूड इसके सिलेबस को देखते हैं, या इसके सिलेबस पे आने से पहले मैं आप लोगों को एक पांच मिनट का ज्ञान दे दूं जो कि बहुत ज्यादा जरूरी है। देखो एथिक्स का पेपर, फोर्थ पेपर कितने नंबर का, ढाई सौ नंबर का। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड जो आपके जीएस के पेपर हैं कितने कितने नंबर के, ढाई सौ नंबर के। लेकिन आप सोच के देखो बच्चे एक बार कि आप जीएस फर्स्ट पेपर में जब आप पढ़ते हो तो क्या क्या पढ़ते हो आप? Ancient history, medieval history, modern history, world history, art and culture, geography, society, है ना। इसके साथ ही सेकंड जब पेपर आप देखते हो तो सेकंड पेपर में polity, governance, social justice, IR. Third paper में दुनिया भर की तमाम चीजें, इकोनॉमिक्स अलग से पढ़ना है भाई, इंटरनल सिक्योरिटी अलग से पढ़ना है, एनवायरनमेंट अलग से पढ़ना है, साइंस एंड टेक अलग से पढ़ना है। बात समझ में आई? आप कितनी जबरदस्त मेहनत करते हो तीनों पेपर में। लेकिन एथिक्स के पेपर को ना हम हमेशा हल्के में लेते हैं। हमें लगता है कि यार हमारे जीवन से संबंधित तो चीजें हैं, नैतिकता तो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, कर देंगे। ध्यान रखिएगा ये वो पेपर है जो आपकी रैंक लगवाने में, आपको मतलब टॉप फिफ्टी में लाने में बहुत कारगर साबित हो सकता है। यहां पे अगर आप ठीक ठाक भी मतलब तैयारी करके जाते हो ना इस पेपर में, तो आप नब्बे से सौ के बीच में आराम से ले आते हो। लेकिन वो जो बाकी के तीन पेपर है ना, वहां पे आपको नब्बे से सौ लाने के लिए बहुत जबरदस्त तगड़ी मेहनत करनी पड़ती है। लेकिन हमें यहाँ पे नब्बे और सौ से संतुष्ट नहीं होना है। एथिक्स में हमारा टारगेट कम से कम एक सौ बीस प्लस होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। और बहुत आसानी से आप एक सौ बीस प्लस नंबर इसमें ले सकते हो, बस पढ़ने का सही तरीका, सिलेबस का सही ज्ञान और कैसे अप्लाई करना है चीजों को, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, हाईएस्ट एथिक्स का यदि मैं हाईएस्ट स्कोर की बात करूं तो एक सौ बयालीस के आसपास मुझे हाईएस्ट स्कोर पता है, एथिक्स में आया था एक सौ बयालीस नंबर। सोच सकते हो एक सौ बयालीस नंबर कितने होते हैं। ठीक है, तो बहुत एक हम ये कह सकते हैं बहुआयामी पेपर है जिसमें आप थोड़ी सी अगर अच्छे से मेहनत कर लो तो काफी अच्छा स्कोर कर सकते हो। ठीक है, चलो आते हैं इसके सिलेबस के बारे में। देखो इसके मोटे मोटे तौर पे सात टॉपिक्स हैं। ठीक है, सात टॉपिक्स के सब टॉपिक्स हैं। यहां पे मैं सबसे पहले आप लोगों को मोटे मोटे टॉपिक्स बताऊंगी। देखो जो एथिक्स का पहला टॉपिक है दोस्तों वो है नैतिकता और मानवीय इंटरफेस, ह्यूमन इंटरफेस। नैतिकता और मानवीय इंटरफेस और मानव मूल्य, ये मिला के टॉपिक नंबर वन है। अभी मैं डिटेल में आऊंगी, पहले एक बार सुन लो। तो टॉपिक एक है आपका नैतिकता आ जाएगा, ह्यूमन इंटरफेस आ जाएगा और आपका मानव मूल्य आ जाएगा। टॉपिक नंबर दो में आपका एटीट्यूड आ जाएगा, मनोवृत्ति। ठीक है, ध्यान रखिएगा मनोवृत्ति। और ये जो छोटा सा सिलेबस देख रहे हो ना, ये आपका बेसिकली यूपीएससी ने दिया हुआ है। मैं अभी इसको अच्छे से डिकोड कराऊंगी, पहले आप मेन मेन हेडलाइंस देखिए। ठीक है, तो दूसरा टॉपिक हमारा हो गया एटीट्यूड। तीसरा टॉपिक हमारा हो गया एप्टीट्यूड, अभिरुचि, एप्टीट्यूड को हमें पढ़ना होगा। उसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा वो है इमोशनल इंटेलिजेंस का, यानी भावनात्मक बुद्धि। अगला है नैतिक विचारक और दार्शनिक, लिख के छोड़ दिया गया है, इसमें नाम नहीं दिया गया है, यूपीएससी ने किसी का भी नाम नहीं दिया है कि गांधी पढ़ना है, कि मिल पढ़ना है, कि कांट पढ़ना है, कि मार्क्स पढ़ना है, किसी का नाम यूपीएससी ने नहीं दिया है। केवल इतना कह दिया गया है कि नैतिक विचारक और दार्शनिक, आपको ये ये भी दे दिया है भारत और विश्व के नैतिक विचारकों और दार्शनिकों का योगदान क्या क्या है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, नेक्स्ट टॉपिक ये है आपका। अगला है सिविल सर्विसेज वैल्यू, सिविल सेवा के मूल्य क्या क्या होंगे, सिविल सेवा के मूल्य, और यूपीएससी ने खुद बता दिया है सिविल सेवा के मूल्य क्या क्या होंगे। अभी हम डिटेल से डिस्कस करेंगे इसको। सिविल सेवा मूल्य के बाद अगला जो छठा टॉपिक है वो है हमारा शासन में ईमानदारी, कैसे लेके आए भाई शासन में ईमानदारी। ठीक है, और लास्ट टॉपिक है हमारा केस स्टडीज। इतना सा सिलेबस है, मतलब मेरा सबसे पहले, अभी मैं डिटेल में आऊंगी एक एक करके, मेरा सबसे पहले आपको बताने का उद्देश्य था कि आपके दिमाग में फंडा क्लियर होना चाहिए कि टोटल सात टॉपिक्स हैं एथिक्स के। उन सातों टॉपिक्स के अंदर काफी सारी चीजें यूपीएससी ने बताई हुई हैं, लेकिन बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो नहीं बताई हुई और हमें पढ़ना है। हम उन विषयों पे भी डिटेल से बात करेंगे। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा ये सातों टॉपिक्स आपके टिप्स पे होने चाहिए। समझ में आया इतना? अब आते हैं एक एक टॉपिक को डिटेल में निपटाएंगे। देखो भाई, पहला जो टॉपिक है आपका नैतिकता और मानव इंटरफेस यानी ह्यूमन इंटरफेस। इसमें हमें क्या क्या पढ़ना पड़ेगा। सबसे पहली बात तो साफ साफ दिया हुआ है नैतिकता और ह्यूमन इंटरफेस क्या है भाई, मतलब नैतिकता क्या है ये पढ़ना पड़ेगा, ह्यूमन इंटरफेस मानव इंटरफेस क्या है। अब मानव कार्यों में ध्यान से सुनना, जो मनुष्य के काम हैं उनके कार्यों में नैतिकता का सार क्या है, एसेंस क्या है। तो नैतिकता को हमें बहुत डिटेल से समझना पड़ेगा, तभी तो हम नैतिकता का सार बता पाएंगे। तो नैतिकता का सार क्या है, नैतिकता के सार के साथ ही हमें नैतिकता के निर्धारक देखने होंगे कि आखिर नैतिकता का निर्धारण किन मानदंडों के आधार पर किया जाता है। अलग अलग सोसाइटी होती है, एक भारत की सोसाइटी है, एक अमेरिका की सोसाइटी है। भारत की सोसाइटी में नैतिकता के आयाम अलग हो सकते हैं, नैतिकता के निर्धारक अलग हो सकते हैं, और अमेरिका की सोसाइटी के नैतिकता के निर्धारक अलग हो सकते हैं। तो किसी भी समाज में नैतिकता के निर्धारक क्या-क्या होंगे, यानी वो विषय कौन-कौन से होंगे जो नैतिकता का निर्धारण करते हैं कि क्या नैतिक है और क्या अनैतिक है। ठीक है, यानी नैतिकता का सार, नैतिकता का निर्धारण और नैतिकता का परिणाम। एक ऐसा समाज जहां पे नैतिकता व्याप्त है उस समाज की क्या दशा होगी, और एक ऐसा समाज जहां पे नैतिकता देखी नहीं जाती उस समाज की क्या दशा होगी, यानी परिणाम भी हमें समझने पड़ेंगे। पहला पॉइंट यही है। साथ ही हमें नैतिकता के आयाम, आयाम को बोलते हैं डायमेंशंस, कितने प्रकार की नैतिकता, तो नैतिकता के आयामों को समझना होगा। और निजी और सार्वजनिक संबंधों में नैतिकता, ध्यान रखिएगा, निजी संबंधों में नैतिकता कैसे काम करती है, सार्वजनिक संबंधों में यानी आपके सामाजिक संबंधों में, राजनीतिक संबंधों में, प्रशासनिक संबंधों में, पर्यावरणीय संबंधों में, आर्थिक संबंधों में नैतिकता किस तरीके से काम करती है। ठीक है, ये तो बेसिकली यूपीएससी ने डिकोड किया हुआ है इसको। अब हम देखेंगे थोड़ा डिटेल से। अभी तक आपको क्या समझ में आया, बिल्कुल टिप्स पे करके जाना सिलेबस को। नैतिकता और ह्यूमन इंटरफेस, इसका सार क्या है, इसका निर्धारक क्या है, इसके परिणाम क्या है, इसके आयाम क्या है, निजी और सार्वजनिक जीवन में नैतिकता का क्या महत्व है। अब यदि हम इसको डिटेल से देखें दोस्तों, तो सबसे पहले तो हमें नैतिकता के आयाम और सार को बहुत ही विस्तार से समझना पड़ेगा। साथ ही नैतिक अध्ययन के दृष्टिकोण को, अप्रोचेज ऑफ एथिकल स्टडीज को हमें बहुत ही अच्छे से समझना पड़ेगा। और अप्रोच, अप्रोचेज ऑफ एथिकल स्टडी का मतलब क्या है कि भाई पश्चिमी निर्धारक कौन-कौन से हैं नैतिकता के, और भारतीय निर्धारक, भारतीय परिप्रेक्ष्य कौन-कौन सा है नैतिकता का। ठीक है, तो पश्चिमी को और भारतीय को यहाँ पे हमें विस्तार से, अभी मैं कुछ थॉट्स बताऊंगी, यहां से पढ़ना पड़ेगा। इसके साथ ही जो बुनियादी अवधारणाएं हैं, जिसमें मोरालिटी आ गया, जिसमें वैल्यूज आ गया, तो मोरालिटी, वैल्यूज, ये सारी चीजें जब हम पढ़ेंगे तभी हम नैतिकता के आयामों को जान पाएंगे।
इसके साथ और क्या देखना है, इस पहले टॉपिक का जो फर्स्ट पार्ट है उसमें सार्वजनिक जीवन में नैतिकता कैसे काम करती है भाई, क्या क्या जरूरत है नैतिकता के संवर्धन के लिए, उन सारे बिंदुओं को पढ़ेंगे। आर्थिक जीवन में नैतिकता कैसे काम करती है, स्वतंत्रता और अनुशासन, ठीक है, ध्यान रखिएगा, यानी डिसिप्लिन और फ्रीडम से किस तरीके से नैतिकता हम जोड़ सकते हैं, कर्तव्यों से कैसे जुड़ी हुई है नैतिकता, अधिकारों से कैसे नैतिकता जुड़ी हुई है, और साथ ही हमें वर्चू एथिक्स यानी पुण्य नैतिकता की भी बात करनी पड़ेगी, तब जाके हमारा ये पहला टॉपिक कंप्लीट होगा। और अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी तो हमने देखो, आप इस बात को समझो, जो यूपीएससी ने इस नैतिकता और ह्यूमन इंटरफेस के बस ये तीन बिंदु दे के छोड़ दिए हैं, खाली ये तीन बिंदु यूपीएससी ने दिए हुए हैं। अब मैं इसको डिकोड कर रही हूं, ध्यान रखिएगा, जिसमें हमने आयाम, सार, दृष्टिकोण देखेंगे, भारतीय पश्चिमी परिप्रेक्ष्य के मोरालिटी वैल्यूज को समझेंगे, और हर एक जीवन में मतलब जो नैतिकता के बुनियादी परिचय में हम चाहे सार्वजनिक जीवन है, चाहे आर्थिक जीवन है, चाहे स्वतंत्रता है, चाहे अनुशासन है, अधिकार है, कर्तव्य है, पुण्य, ये वर्चू एथिक्स है, पुण्य नैतिकता है, इन सब के संदर्भ में हमें नैतिकता को समझना पड़ेगा। इसके साथ और क्या, मानवीय कार्यों के यानी जो नैतिकता के परिणाम क्या-क्या होंगे। एक ऐसा समाज जहां पे नैतिकता का बर्ताव किया जाता है, वैसे समाज की दशा और दिशा क्या होगी, तो ध्यान रखिएगा परिणाम देखने पड़ेंगे। इसके साथ हमें सरकार में जो वैल्यूज हैं और जो नैतिकता है इसको भी समझना पड़ेगा, यानी विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के स्तर पे नैतिकता से संबंधित विकास के काम या जो चुनौतियां हैं इनको भी हमें देखना पड़ेगा। और साथ में फिर तीन चीजें हैं कि किसी भी व्यक्ति के जीवन में नैतिकता के समावेश में तीन चीजों का क्या योगदान है, परिवार का योगदान बहुत विस्तार से, समाज का योगदान और शैक्षणिक संस्थानों का। ध्यान रखना यहां से अलग-अलग क्वेश्चन बनते हैं, तो इसलिए हमें एक एक मुद्दे को डिटेल से तैयार करना पड़ेगा कि भाई नैतिकता के विकास में परिवार का क्या योगदान है, शिक्षण संस्थानों का क्या योगदान है, इसके साथ ही हम कह सकते हैं समाज का क्या योगदान है किसी व्यक्ति के नैतिकता के विकास में। इतना डिटेल से हमें देखना पड़ेगा। और जो मैं बोल रही थी ना कि कुछ लिस्ट मैं आप लोगों को फर्स्ट टॉपिक्स की दूंगी जो आप इस टॉपिक के साथ साथ पढ़ोगे। आचरण क्या है, चरित्र क्या है, स्वार्थवाद क्या है, सुखवाद क्या है, उपयोगितावाद क्या है, उदारवाद क्या है, समाजवाद क्या है, ध्यान रखिएगा। इसके साथ ही परिणाम निरपेक्षतावाद क्या है और परिणाम सापेक्षतावाद क्या है। इतना थॉट्स हमको अच्छे से समझ के पढ़ने पड़ेंगे। अब ये क्लियर नहीं दिया हुआ है स्वार्थवाद, सुखवाद, उपयोगितावाद, परिणाम सापेक्षता, परिणाम निरपेक्षता हमारे सिलेबस में दिया नहीं है, बट ये सब कुछ हमें एथिक्स में पढ़ना पड़ेगा, तब जाके हम ये कह सकते हैं कि हम अब इस विषय पे अपने कंसेप्ट को बता सकते हैं कि हाँ भाई हमने अपने कंसेप्ट को अच्छे से क्लियर किया है, और हम जो लिखेंगे और एक सामान्य बालक जो लिखेगा उसमें अंतर होगा, और वही अंतर क्रिएट करेगा आपका इतना डीप पढ़ना। और फिर इनको भी आपको डिटेल से पढ़ना पड़ेगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने एक एग्जाम्पल लिख दिया है यहाँ पे, फॉर एग्जाम्पल आप सुखवाद पढ़ोगे, ठीक है, सुखवाद आपने पढ़ा, तो सुखवाद क्या है, सुखवाद कितने प्रकार का है, ठीक है, इसके साथ इसके समर्थन में क्या क्या तर्क हैं, और सुखवाद के एप्लीकेशंस क्या क्या हैं, कहां कहां अनुप्रयोग हो सकता है सुखवाद का। तो इतना जब आप डिटेल से पढ़ोगे तब जाके आपका एथिक्स का जो फर्स्ट टॉपिक का फर्स्ट पार्ट है एथिक्स एंड ह्यूमन ये इंटरफेस, नैतिकता और मानव मानवीय इंटरफेस, ये कंप्लीट होने वाला है। और यदि मैं इसको देखूं तो आप ये देख सकते हैं कि आप उम्मीदवार हैं तो आपको क्या-क्या सीखना चाहिए कि आप इस नैतिकता को कैसे विकसित कर सकते हैं, समाज के साथ कैसा व्यवहार कर सकते हैं, आप कैसे देखते हैं कि कार्य नैतिक है या नहीं। भाई कार्यों, अब जैसे कोई व्यक्ति ने झूठ बोला, ठीक है, आपकी नजर में झूठ बोलना अनैतिक है, लेकिन आप उसके पीछे की स्थिति को भी तो देखोगे। हो सकता है कि उसने हजारों लोगों की जान बचाने के लिए झूठ बोला हो। तो नैतिकता के निर्धारकों को भी ध्यान में रखना जरूरी है। वो निर्धारक जो ये तय करेंगे कि क्या नैतिक है क्या अनैतिक है। इसके साथ ही यह सुनिश्चित करने के लिए कि कार्य नैतिक है या नहीं, किन सिद्धांतों का पालन करते हैं। और यही सिद्धांत आपके सामने जो मैंने अभी बताया ना, अलग अलग थॉट्स हैं जिसमें आप स्वार्थवाद, सुखवाद, उपयोगितावाद, समाजवाद, परिणाम सापेक्ष, परिणाम निरपेक्ष, है ना, इन सारे मुद्दों को डिटेल से पढ़ोगे, तब जाके आपका फर्स्ट पार्ट सिलेबस का कंप्लीट होएगा। बुझ गए पहला क्या क्या पढ़ना है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो हमारा जो फर्स्ट टॉपिक का फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हुआ। अब हम फर्स्ट टॉपिक के सेकंड पार्ट में आते हैं और फर्स्ट टॉपिक का सेकंड पार्ट है मानव मूल्य, ह्यूमन वैल्यूज। अब इन मानव मूल्यों में हमें यूपीएससी ने तीन चीजें लिख के दी हैं साफ साफ तौर पे। क्या क्या लिख के दिया है कि भाई एक तो मानव मूल्य विकसित करने में जो महान नेता हैं, जो सुधारक हैं और जो प्रशासक हैं, उनके जीवन और शिक्षाओं से क्या-क्या सबक ले सकते हो। किसी व्यक्ति में मानव मूल्य कैसे विकसित होते हैं, वैल्यू कैसे हम अर्जित करते हैं, या तो परिवार से, या समाज से, या एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन से, या महान नेताओं से, या धार्मिक ग्रंथों से, है ना। हम उपनिषद, रामायण, महाभारत कह पढ़ते हैं तो देखते हैं ना, सारी सीखते हैं, या अन्य जो अन्य अन्य ग्रंथ हैं। इसके साथ ही हम कह सकते हैं कि हम अपने व्यक्तिगत अनुभवों से भी वैल्यू सीखते हैं। इसके साथ हम कह सकते हैं सुधारकों से, जो ब्यूरोक्रेट्स अच्छा काम कर रहे हैं, प्रशासकों से। तो हमने इन तीन चीजें यहां पे लिखी है कि महान नेताओं, सुधारकों और प्रशासकों के जीवन से क्या, जीवन और शिक्षाओं से क्या सबक लिया। पहला पार्ट है ह्यूमन ह्यूमन वैल्यूज का, मतलब सम, समझे कि इनके जीवन से क्या वैल्यूज सीखी, क्या क्या सबक ले सकते हैं। अब यहाँ पे हमें कुछ महान नेता, सुधारक, प्रशासकों के बारे में पता होना चाहिए। साथ ही जो मूल्य हैं किसी भी व्यक्ति के जीवन में, इन मूल्यों को विकसित करने में किसी के परिवार का क्या योगदान है, समाज का क्या योगदान है, शैक्षणिक संस्थानों का क्या योगदान है। ठीक है, ये लिख के छोड़ दिया है यूपीएससी ने। अब हम इसको डिकोड करेंगे कि आखिर ह्यूमन वैल्यूज में हम क्या-क्या समझ सकते हैं। मैं अभी आ, आ, सर सर नाम से किसी बच्चे का नाम है, एनीवे अभी मैं ना डिटेल में सारे थिंकर्स आपको बताऊंगी कि हमें एथिक्स में, मैंने सोचा एक ही साथ बताऊंगी, जब हमारे दार्शनिक वाला एंगल आ जाएगा ना तो उसमें ये अपने आप कवर हो जाएगा। ठीक है, तो सारे थिंकर्स बताऊंगी कौन कौन से थिंकर्स हमें पढ़ने जरूरी हैं एथिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। रिकॉर्डेड नहीं है भाई, लाइव चल रही है, लाइव प्रत्यक्ष। एनीवे अब हम यदि इसको देखें, इसको डिकोड करें तो भाई सबसे पहले हमें ह्यूमन वैल्यूज और समाजीकरण, कि व्यक्ति समाजीकरण के माध्यम से कैसे मानवीय मूल्यों को सीखता है, कैसे अपने व्यक्तिगत अनुभवों से मानवीय मूल्यों को सीखता है, कैसे मूल्य और स्किल एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, कैसे लोकतांत्रिक मूल्य विकसित करता है, यानी लोकतांत्रिक मूल्यों को भी हमें देखना पड़ेगा। शासन और समाज में नैतिक मूल्यों की भूमिका क्या है, मतलब शासन यानी गवर्नेंस और सोसाइटी में नैतिक मूल्यों की ये महत्व भूमिका क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है, ये सब देखना पड़ेगा कि भाई सिंपल सी बात है, यदि गवर्नेंस यानी शासन में नैतिक मूल्य हैं, मूल्यों के अकॉर्डिंग काम किया जा रहा है तो गवर्नेंस गुड गवर्नेंस के तौर पे काम करेगा, है ना। तो इन सारी बातों को हमें समझना पड़ेगा। सिविल सेवाओं में मूल्य और कामकाजी जीवन और पेशेवर नैतिकता के मूल्य, यानी मूल्य जब हम पढ़ेंगे ना तो हमें हर लेवल पे पढ़ना पड़ेगा, चाहे वो लोकतांत्रिक मूल्य है, चाहे वो समाजीकरण के मूल्य है, चाहे वो बेसिकली शासन प्रशासन के मूल्य हैं, चाहे वो सिविल सेवाओं के मूल्य हैं, और चाहे वो कामकाजी जीवन या पेशेवर नैतिकता के मूल्य हैं।
ह्यूमन वैल्यूज को इस तरीके से पढ़ने के क्रम में हमें कुछ बातों को ध्यान रखना है, जैसे लोग मूल्यों को कैसे सीखते हैं। सिंपल सी बात है भाई, ह्यूमन वैल्यूज कैसे सीखा हमने मूल्यों को, और मूल्यों को सीखने के साथ साथ सीखते हैं जब वे स्वतंत्रता सेनानियों जैसे महत्वपूर्ण व्यक्ति। भाई एक वैल्यू सीखने का आधार ये है ना कि हम स्वतंत्रता सेनानियों के बारे में पढ़ा हमने, हमने गांधी जी से सीखा, हमने अंबेडकर जी से सीखा, हमने सरदार वल्लभ भाई पटेल जी से सीखा, रविंद्रनाथ टैगोर जी से सीखा, है ना, तो ध्यान रखिएगा, भगत सिंह जी से सीखा। तो हम स्वतंत्रता सेनानियों के बारे में पढ़ के, है ना, महान नेता नेताओं के बारे में पढ़ के वैल्यू सीखते हैं। इसके साथ ही पांच छह महान विचारकों के बारे में कुछ पुस्तकों पर विचार करना है जिनकी आप प्रशंसा करते हैं, पसंद करते हैं, अनुसरण करते हैं। यहाँ पे मैं आप लोगों को बीच में ही ये बता दूं, देखो जब आप एथिक्स का सिलेबस पढ़ना शुरू करते हो आपके सामने बहुत सारी शब्दावलियां आती हैं। सत्यनिष्ठा है, ईमानदारी है, पारदर्शिता है, नैतिकता है, मूल्य है, है ना, इसे क्या बोलेंगे, वैल्यूज, मूल्य हो गए। तो इस तरीके की दुनिया भर की शब्दावलियां आपके सामने आएंगी। आपका पहला काम है कि इन शब्दावलियों से संबंधित एक एक पेज के नोट्स जरूर से जरूर बना ले। सत्यनिष्ठा क्या, तो सत्यनिष्ठा क्या आपकी आपकी डेफिनेशन हो गई, कुछ डायग्राम के माध्यम से आपने सत्यनिष्ठा को देख लिया, और कुछ एग्जाम्पल आपके पास होने चाहिए। ये एग्जाम्पल आप इतिहास से भी ले सकते हो, ये एग्जाम्पल आप अपने व्यक्तिगत जीवन से भी ले सकते हो, और ये एग्जाम्पल आप करंट इश्यूज से भी ले सकते हो। करंट में काफी सारे, आप जब न्यूज़पेपर पढ़ते हो हिंदू वगैरह, तो कैसे आपको करंट का यूज करना है एथिक्स के अंदर। मान लो कोई प्रशासक आपको दिखा जिसमें सत्यनिष्ठा भरी हुई है, तो उस प्रशासक के एग्जाम्पल को आप, आपको दो दो तीन तीन लाइन के एग्जाम्पल्स तैयार करने हैं। सबसे पहला काम आपको यही करना है एथिक्स में। भाई अब मैं देखो यहाँ पे ना सिलेबस समझाने बैठी हूँ, टॉपिक नहीं समझाना ना मेरे को। अब कई बच्चे बोल रहे हैं मैम कुछ लड़कियों को सम, भाई मैं अब नैतिकता थोड़ी ना बताऊंगी यहाँ पे आपको, ह्यूमन वैल्यूज थोड़ी ना बताऊंगी, मैं आपको सिलेबस समझाने आई हूँ पहले। ये सब्जेक्ट आप लोगों के लिए नो डाउट नया है। जैसे आप पॉलिटी में तो बहुत सारी चीजें आप पढ़े हुए होते हो, हिस्ट्री में पढ़े हुए होते हो, तो आपको ज्ञान होता है। अब ये एथिक्स का सिलेबस नया है, मुद्दे नए हैं, स्कूल में बहुत ज़्यादा हमने इसके बारे में नहीं पढ़ा, तो नई नई चीज़ें हैं, थोड़ा समय तो लगेगा ही। आऊंगी आऊंगी भाई, लास्ट में स्ट्रेटेजी बताऊंगी, पहले सुन लो। यानी आपको कुछ एक, एक, एक तरीके से जो स्वतंत्रता सेनानी हैं उनकी कुछ पुस्तकें हैं, उन पे विचार करना है। अब यहां से जो क्वेश्चन बनेगा ना, यूपीएससी किसी महान व्यक्तित्व का कोई वक्तव्य दे सकता है, कोई कोट दे सकता है, गांधी का दे दिया, नेल्सन मंडेला का दे दिया, कोई भी कोट, कांट का दे दिया, कोई भी कोट दे सकता है और उसे वर्तमान संदर्भ में लागू करने को कहेगा। और यूपीएससी में यदि हम देखें तो यूपीएससी बेसिकली विचारकों का दृष्टिकोण नहीं जानना चाहता है कि विचारकों का दृष्टिकोण क्या था।
विचारकों के दृष्टिकोण के साथ, बल्कि ये जानना चाहता है कि उम्मीदवार ने उस कोट का, उस ज्ञान का, उस लाइन का कितना विश्लेषण किया, कितना उपयोग किया और वर्तमान संदर्भ में उसे कितना लागू किया, ये यूपीएससी देखना चाहता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल क्वेश्चन आ जाए कि जैन धर्म की वर्तमान में क्या प्रासंगिकता है, तो भाई जैन धर्म की वर्तमान में जो प्रासंगिकता है तो हिस्ट्री में आप बहुत अच्छे से पढ़ते हैं, लेकिन एथिक्स में भी जोड़ के पूछा जा सकता है, है ना, महावीर स्वामी के विचारों के बारे में। तो ऐसे में जैन धर्म के मूल विचार, वर्तमान की क्या-क्या समस्याएं और वर्तमान की समस्याओं को दूर करने में उन विचारों का महत्व, ठीक है। तो आपको डिटेल से ये दो चीजें आप यहाँ पे पता होनी चाहिए। जब मैंने मानव मूल्य बताया तो दो बातें हैं, महान नेता, समाज सुधारक और साथ ही प्रशासकों के जीवन और शिक्षा से आप क्या सबक लेते हो, इन सब को हमें मानव मूल्य के तौर पे देखना पड़ेगा। मतलब इन सब से मानव मूल्य विकसित होते हैं और इसके साथ ही परिवार, समाज और शिक्षण संस्थानों की बड़ी भूमिका होती है। यहां आके आपका फर्स्ट टॉपिक कंप्लीट होता है। यही है आपका फर्स्ट टॉपिक, नैतिकता, ह्यूमन इंटरफेस एंड मानव मूल्य। तो इसमें इतना सारा हमें पढ़ना पड़ेगा, तब जाके हमारा ये फर्स्ट टॉपिक कंप्लीट होगा। थम्स अप दे दो यहां तक किसी को कोई डाउट है, आगे बढ़ूंगी। बताओ भाई, स्ट्रेटेजी काहे काहे मतलब मुझे ये समझ में नहीं आता, हाय तोबा काहे मचाते हो भाई? जब आपको बता दिया सिलेबस समझ लो पहले, सिलेबस के बाद मैं पांच दस मिनट में एक स्ट्रेटेजी डिस्कस कर दूंगी कि एथिक्स में पढ़ना क्या है, करना क्या है, और कुछ ट्रिक्स बताऊंगी आप लोगों को, गूढ़ सत्य बताऊंगी, मतलब ऐसे सत्य जो कर लोगे तो फिर बेड़ा पार हो जाएगा। तो उसके लिए थोड़ा पेशेंस रखना पड़ता है ना भाई, पेशेंस तो है नहीं। हिंदी में ही बताऊंगी भाई, हिंदी में ही बताऊंगी, हिंदी में ही बताऊंगी, टेंशन मत लो। सुबह सुबह है, बढ़िया नहा धो के पूजा पाठ करके आप लोगों के सामने खड़ी हूँ, एकदम शांत चिंतन मन से। <laughs> अब जो है ना बार बार ma'am books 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 कह के इरिटेट मत करो भाई, पहले सिलेबस समझ लो। जिसको बुक्स के बारे में पढ़ना है वो डेढ़ घंटे बाद आए क्लास में, ठीक है, उसको बुक्स मिल जाएंगी, सिलेबस नहीं देखना तो। चलें अब, सही बात है, हाय तोबा मचा रखी है। एनीवे anyway, अब हमारा दूसरा जो सिलेबस का पार्ट आता है, एटीट्यूड, अभिवृत्ति कैसे विकसित होती है। इसके कई सारे, जैसे यूपीएससी ने ये चार चीजें दे रखी हैं अभिवृत्ति में पढ़ने के लिए, हम इसे तोड़ेंगे आगे। सबसे पहले अभिवृत्ति की सामग्री क्या है, मतलब कहां से अभिवृत्ति विकसित हो, होती है, अभिवृत्ति की संरचना क्या है और अभिवृत्ति के काम क्या है। साथ ही अभिवृत्ति और उसका प्रभाव और विचार और व्यवहार से उसका संबंध, यानी अभिवृत्ति क्या है, उसका प्रभाव क्या है, उसका विचार और व्यवहार से संबंध क्या है। मान लीजिए एक व्यक्ति की अभिवृत्ति ये है कि वो पुरुषवादी है, फॉर एग्जाम्पल, मतलब यहां छोटे छोटे एग्जाम्पल से मैं समझा दूंगी। भाई एक व्यक्ति की मनोवृत्ति पुरुषवादी है, अब वो महिलाओं के प्रति सकारात्मक विचार तो रखेगा नहीं, ना तो महिलाओं के कार्यों का समर्थन करेगा, ना उनके बाहर जाने का समर्थन करेगा। जब उस व्यक्ति की अभिवृत्ति ऐसी होगी तो वो उस अभिवृत्ति के अनुरूप ही व्यवहार करेगा ना, यानी उसका व्यवहार कैसा होगा, वो महिलाओं के बेसिकली कार्य का समर्थन नहीं करेगा, है ना। तो ध्यान रखिएगा, किसी व्यक्ति की अभिवृत्ति से उसके विचारों पे क्या प्रभाव पड़ेगा, उसके व्यवहार पे क्या प्रभाव पड़ेगा, और प्रत्येक व्यक्ति का जो व्यवहार होता है ना वो उसकी अभिवृत्ति से डायरेक्टली जुड़ा हुआ होता है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, ये हमें देखना है। साथ ही नैतिक और राजनीतिक अभिवृत्ति, दृष्टिकोण को भी ना, बेसिकली दृष्टिकोण की इंग्लिश भी एटीट्यूड ही होती है, दृष्टिकोण को भी हम हिंदी में अभिवृत्ति भी बोल सकते हैं कि किसी व्यक्ति की नैतिक अभिवृत्ति देखेंगे, राजनीतिक अभिवृत्ति देखेंगे, सामाजिक प्रभाव देखेंगे और अनुनय, अनुनय बोलते हैं परसुएशन, बदलना, किसी व्यक्ति के विचारों को बदलने में मेहनत करना, अनुनय करना, परसुए परसुएट करना किसी व्यक्ति को। तो कैसे आप किसी व्यक्ति की अभिवृत्ति को बदल सकते हो, तो अनुनय एक माध्यम है अभिवृत्ति को बदलने का। एनीवे अभी हम डिटेल से पढ़ेंगे इसको, यूपीएससी ने इतना देके आप लोगों को छोड़ दिया है। अब हमें यदि हम इसको देखें तो हम क्या क्या पढ़ेंगे भाई। सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा अभिवृत्ति के घटक क्या क्या हैं। सबसे पहले तो यही समझना पड़ेगा कि अभिवृत्ति क्या होती है, ठीक। अभिवृत्ति क्या होने के बाद हम देखेंगे भाई अभिवृत्ति के घटक क्या क्या हैं। तो तीन प्रकार के घटकों को हम ध्यान से पढ़ेंगे। एक होता है संवेगात्मक घटक, एक होता है सबसे पहले संज्ञानात्मक घटक, यानी किसी व्यक्ति को ज्ञान होना चाहिए किसी का। एक होता है संवेगात्मक घटक, भावनाएं, और एक होता है व्यवहारात्मक घटक जिसे हम क्रिया बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपकी क्लास में एक सांप घूम रहा है, ठीक है, मतलब आप जहां पे बैठे हो आपकी कुर्सी के बगल में, अब आपको इस बात का ज्ञान है कि भाई ये तो कोबरा है। ज्ञान यानी संज्ञानात्मक घटक आपका क्या है कि आपको ये पता लग गया कि ये तो कोबरा है, काट देगा तो मर जाएंगे। संज्ञानात्मक घटक, इससे आपकी अभिवृत्ति निर्मित होगी। आपकी अभिवृत्ति कैसे निर्मित हो गई, ठीक। दूसरा इसका संवेगात्मक घटक यानी भावना क्या होगी आपकी, डर जाओगे आप, अचानक से कूदोगे कुर्सी पे से, ये आपकी अभिवृत्ति से ही तो आपका भावनाएं आई। और क्रिया क्या होगी आपकी, कुर्सी पे खड़े रहोगे, सांप कोबरा चढ़ गया तो कुर्सी पे क्या करोगे, भाग जाओगे कमरे से मौका लगते ही।
यानी आपकी क्रिया हो गई, और ये आपकी क्रिया किसके माध्यम से जनरेट हुई? अभिवृत्ति के माध्यम से। तो अभिवृत्ति के तीन घटक होते हैं, एक संज्ञानात्मक घटक होता है, एक व्यवहारात्मक घटक होता है और एक संवेगात्मक घटक होता है, जिसे हम भावनाएं बोलते हैं, यानी जो हम महसूस करते हैं किसी भी अभिवृत्ति के बाद। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, तो अभिवृत्ति के घटकों को पढ़ना पड़ेगा। साथ ही दोस्तों हमें अभिवृत्ति के कार्यों को पढ़ना पड़ेगा, यानी अभिवृत्ति के काम क्या-क्या होते हैं। तो किसी भी व्यक्ति की अभिवृत्ति उसे समायोजनात्मक एडजस्टिव बनाने में, उसके अहम रक्षण में, ईगो डिफेंस में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। ये सब आप पढ़ोगे, ठीक है। यहां पे आ जाओ, अभिवृत्ति निर्माण के मॉडल, किसी भी व्यक्ति की जो अभिवृत्ति है वो कैसे विकसित होती है, उसके निर्माण के क्या-क्या आधार हैं, इनको हमें डिटेल से पढ़ना पड़ेगा। और साथ ही अभिवृत्ति में बदलाव कैसे होगा किसी व्यक्ति की, जिसका एक एग्जाम्पल है परसुएशन, जिसका एक और भी काफी सारे एग्जाम्पल है। मान लो पुरस्कार दंड के माध्यम से आप किसी व्यक्ति की अभिवृद्धि बदलोगे, है ना, सामाजिक दबाव के माध्यम से बदलोगे, है ना। इसके साथ ही हम कह सकते हैं परसुएशन के माध्यम से किसी व्यक्ति की अभिवृत्ति बदलोगे। तो अभिवृत्ति में अभिवृत्ति क्या है, अभिवृत्ति के घटक क्या हैं, अभिवृत्ति के कार्य क्या-क्या हैं, इस अभिवृत्ति का निर्माण कैसे होता है और इस अभिवृत्ति में बदलाव कैसे कैसे हो सकते हैं। जैसे यहां पे आ जाओ, देखो मैंने कुछ एग्जाम्पल दिए हैं। एक तो अभिवृत्ति के कार्य समझोगे, जैसे अभिवृत्ति के प्रकार क्या-क्या हैं। तो भाई जैसे राजनीतिक अभिवृत्ति है, सामाजिक अभिवृत्ति है, प्रशासनिक अभिवृत्ति है। साथ ही जैसे राजनीतिक अभिवृत्ति है, मान लो फॉर एग्जाम्पल किसी व्यक्ति को डेमोक्रेसी नहीं पसंद, वो कह रहा है भाई तानाशाही आनी चाहिए, तानाशाही आनी चाहिए। राजनीतिक मुद्दों पे किसी व्यक्ति की क्या थॉट प्रोसेस है, वो किस पार्टी का समर्थन करता है, ये उसकी अभिवृत्ति से ही तो डिसाइड होएगा, है ना। तो ध्यान रखिएगा, अभिवृत्ति के प्रकारों को भी देखना पड़ेगा, राजनीतिक, सामाजिक, प्रशासनिक अभिवृत्ति। और साथ ही सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जिसे हम केस स्टडी में भी यूज करेंगे, अभिवृत्ति का एप्लीकेशन, इसका अनुप्रयोग कहां कहां कर सकते हैं हम। जैसे केस स्टडीज में करेंगे, थिंकर्स में करेंगे कि किसी थिंकर के ज्ञान के आधार पे या किसी महान नेताओं के विचारों के आधार पे एक व्यक्ति की अभिवृत्ति कैसे बदली। ठीक है, ध्यान रखिएगा। फॉर एग्जाम्पल कोई व्यक्ति अनुसूचित जाति के व्यक्तियों को नापसंद करता था, ठीक, और उस व्यक्ति ने किसी के कहने से अंबेडकर को पढ़ लिया, अंबेडकर को पढ़ा तो अंबेडकर को अगर कोई व्यक्ति सलीके से पढ़ लेगा, गांधी जी को यदि कोई व्यक्ति सलीके से पढ़ लेगा, तो जो उसके पूर्वाग्रह हैं, जो उसके विचार हैं, वो निश्चित तौर पे परिवर्तित होंगे अनुसूचित जातियों के प्रति। सामान्य व्यक्ति की बात कर रही हूं, बिल्कुल कट्टर व्यक्ति की बात नहीं कर रही मैं, है ना। यानी आपकी अभिवृत्ति कैसे परिवर्तित हुई।
थिंकर्स में आप यूज करोगे इसको, यानी इसका अलग अलग जगह एप्लीकेशन हमें देखना पड़ेगा। साथ ही अभिवृत्ति पर विश्वासों का और मूल्यों का क्या प्रभाव पड़ता है। किसी भी व्यक्ति की जो अभिवृत्ति है, एटीट्यूड है, वो ऐसे ही डेवलप नहीं होता, उसके ऊपर, उस एटीट्यूड के ऊपर उस व्यक्ति के विश्वासों का बड़ा प्रभाव होता है, वैल्यूज का बड़ा प्रभाव होता है। ठीक है, तो ये बातें हमें अभिवृत्ति में पढ़नी पड़ेंगी। आगे मैं अगले मतलब उस पे मुद्दे पे आऊंगी, अभिवृत्ति का ये सेकंड पार्ट। तो मोटे तौर पे एटीट्यूड क्या है, घटक क्या है, निर्माण के मॉडल क्या है, इसके साथ ही इसमें बदलाव कैसे होता है, कितने प्रकार की अभिवृत्ति होती है, इस अभिवृत्ति का एप्लीकेशन देखना पड़ेगा और इस अभिवृत्ति के ऊपर विश्वासों का और मूल्यों का क्या प्रभाव पड़ता है। कहां पे कंट्राडिक्शन है पूनम, एक बार बताओ बच्चे, कहाँ कंट्राडिक्शन है? कंट्राडिक्शन तो देखो यार, जब तक अब कई बच्चों को अभिवृत्ति ही नहीं पता तो उनको कैसे समझ में आएगा। लेकिन हाँ, एक बार सिलेबस सुन लो कम से कम, क्योंकि जब आप पढ़ोगे आपको सारी चीजें पता लग जाएंगी। अभिवृत्ति तो मैं अभी यहाँ पे पढ़ा नहीं सकती ना, अभिवृत्ति पढ़ाने के लिए मुझे कम से कम एक घंटा चाहिए, पूरा सिलेबस खत्म करवाने के लिए कम से कम डेढ़ दो महीने चाहिए मुझे। ठीक है, तो इतना अभिवृत्ति में देखने के बाद अब हम ये देखेंगे कि कैसे अभिवृत्ति में परिवर्तन हो सकता है। तो एक तो किसी समूह का प्रभाव पड़ जाए किसी व्यक्ति के ऊपर, एटीट्यूड परिवर्तित हो जाएगा। सामाजिक प्रभाव से एटीट्यूड परिवर्तित हो सकता है। परसुएशन टैक्टिक से, परसुएशन भाई हम अलग अलग तरीकों से, हथकंडों से उस व्यक्ति को मनाने का प्रयास करें तो अनुनय के माध्यम से उसकी, उसके एटीट्यूड में परिवर्तन हो सकता है। साथ ही हम यहाँ पे अनुनय को भी डिटेल से पढ़ना पड़ेगा। अनुनय, अनुनय क्या है, इसके उपकरण कौन कौन से होते हैं, साथ ही नैतिक एटीट्यूड का निर्माण और राजनीतिक अभिवृत्ति का निर्माण कैसे होता है, इन सब बातों को हमें डिटेल से देखना पड़ेगा। और यदि हम एटीट्यूड के स्पेसिफिक टॉपिक की बात करें तो इस एटीट्यूड का प्रयोग केस स्टडी में, एप्लीकेशंस में, नैतिक और राजनीतिक दृष्टिकोण, सामाजिक प्रभाव, अनुनय, ये बेसिकली जो थ्योरी वाला पार्ट आता है ना आपका, फर्स्ट पार्ट आता है। जैसे मैं यदि एथिक्स के पेपर की बात करूं तो आपको दो पार्ट देखने को मिलेंगे, एक फर्स्ट पार्ट, पार्ट वन और पार्ट टू। पार्ट वन में आपका थ्योरी वाला जो पार्ट है वो आता है, जिसमें आप पूरा सिलेबस जो पढ़ रहे हैं इनके क्वेश्चन आंसर आते हैं। लगभग 120 से 30 का ये होता है और 12 से 13 क्वेश्चन आते हैं आपके इस फर्स्ट पार्ट से, लगभग 12 से 13 क्वेश्चन आते हैं। अब यदि मैं सेकंड पार्ट की बात करूं तो इसमें केस स्टडीज आती हैं, ठीक है। केस स्टडीज आपकी लगभग 6 के आसपास केस स्टडीज आती हैं। ये भी 120 से 30 नंबर का आता है और ये भी 120 से 30 नंबर का आता है, 5-10 नंबर इधर उधर।
ठीक है, तो ये जो एटीट्यूड वाला पार्ट है ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है यूपीएससी के पॉइंट, मतलब एथिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। थ्योरी वाले पार्ट के लिए भी उतना ही इंपॉर्टेंट है और केस स्टडी वाले पार्ट के लिए भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अच्छा, गांधी जी और अंबेडकर जी, आइडियोलॉजी एक जाति व्यवस्था के बुनियाद के आधार पे डिफरेंस है ना, बाकी सारे मुद्दों पे बहुत ज्यादा डिफरेंशिएशन नहीं देखोगे। और आप उन डिफरेंसेस पे क्यों जा रहे हो? गांधी जी की अपने योगदान है, अंबेडकर जी के अपने योगदान है, अभी उसकी चर्चा नहीं कर सकते हम इस क्लास में। एनीवे, अगला हमारा जो टॉपिक है दोस्तों वो है एप्टीट्यूड, अभिरुचि, योग्यता, कौशल भी इसे हम बोलते हैं, और सिविल सेवा के फाउंडेशनल मूल्य। इन सारी चीजों को हमें यहाँ पे पढ़ना पड़ेगा। इसमें हम जैसे आप देखोगे सिविल सेवा के लिए कैसा एप्टीट्यूड चाहिए और कौन-कौन से मूलभूत मूल्य होने चाहिए, तो यूपीएससी ने लिखा है ऑलरेडी, यही मूल्य आपको पढ़ने पड़ेंगे। जैसे सत्यनिष्ठा चाहिए भाई, इंटीग्रिटी चाहिए एक सिविल सेवक को, निष्पक्षता से और गैर पक्षपात से काम करना चाहिए एक सिविल सेवक को। मान लीजिए किसी शहर में दंगा हो गया और आप उस शहर के डीएम हो, हिंदू मुस्लिम मर रहे हैं, लड़ रहे हैं, तो आपका जो बिहेव, आपका जो कार्य होना चाहिए वो तटस्थता, वो गैर पक्षपात वाला होना चाहिए। आपका उद्देश्य लोगों की जान बचाना होना चाहिए, ना कि किसी धर्म विशेष के लोगों की जान बचाना। ये वैल्यूज कहां से सीखोगे? ये वैल्यूज एथिक्स के माध्यम से सीखोगे और इसे अप्लाई कहां करोगे? तो इसे अपने अपने क्षेत्र में अप्लाई करोगे, है ना। तो सत्यनिष्ठता आपके अंदर होनी चाहिए, आ, इसके साथ ही निष्पक्षता, गैर पक्षपात होना चाहिए, वस्तुनिष्ठता, ऑब्जेक्टिविटी होनी चाहिए, जन सेवा के प्रति समर्पण का भाव होना चाहिए, एम्पैथी होना चाहिए, समानुभूति होना चाहिए, किसी दूसरे व्यक्ति के दर्द को स्वयं महसूस करके सोचना, तभी तो आप एक्टिव तरीके से उस व्यक्ति के दर्द को दूर करने का काम कर पाओगे। अब आप हो आईएएस ऑफिसर, बैठे हो अपनी कुर्सी पे, आ गया बेचारा कोई एक दिव्यांग व्यक्ति, आप आराम से कुर्सी पे पसरे पड़े हो, आगे रखे हैं ड्राई फ्रूट्स खा रहे हो आराम से, वो भूखा लाचार व्यक्ति वो खड़ा कर रखा है आपने। देखे हैं ना ऐसे ऐसे केसेस, कई सारे ऐसे केसेस देखे होंगे कि हॉस्पिटल में कोई व्यक्ति आईएएस गया है और उसके बेड के ऊपर पैर रख के एकदम फोटो खिंचवा रहा है, इस तरीके के फोटोज देखे होंगे आपने। तो ये क्या है? एम्पैथी का अभाव है ना। जब आप समानुभूति रखोगे लोगों से, तभी तो आप लोगों के दर्द को दूर करने के लिए मशीनरी का प्रयोग कर पाओगे। तो ध्यान रखिएगा ये सारी चीजें क्या हैं, ये सिविल सेवा के फाउंडेशनल वैल्यूज हैं।
जो आपको एथिक्स के माध्यम से सीखने पड़ेंगे। और ये सारे के सारे वैल्यूज यूपीएससी ने खुद बता रखे हैं। अब आपका काम क्या होना चाहिए, जो कि मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, ये जितने भी वैल्यूज आपको पूरे एथिक्स में मुश्किल से आप ये मान लो 60 से 70 शब्दावलियां ढूंढ ढूंढ के भी करोगे तो आपको 60 से 70 शब्दावलियां मिलेंगी। कुछ नहीं करना, 5-7 दिन एकदम डेडिकेटेड होके एथिक्स पे बैठना है, एक एक शब्दावली की परिभाषा, उसका डायग्राम, उसके एग्जाम्पल्स सहित लिख के तैयार कर लेना है। आपका आधे से ज्यादा काम हो गया, क्योंकि इन्हीं सारी वैल्यूज का प्रयोग आप थ्योरी में भी करोगे, आप केस स्टडीज में भी करोगे। ठीक है बच्चे, तो इंपैथी हो गया, कमजोर वर्गों के प्रति सहिष्णुता, टॉलरेंस और करुणा, कंपैशन, कंपैशन का भाव होना जरूरी है। किसी दुखी व्यक्ति का दुख देख के आपका हृदय पिघल जाए तभी तो काम करोगे, आपके ऊपर कुछ प्रभाव ही नहीं पड़ेगा तो फिर कैसे प्रशासक। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, अभिरुचि और सिविल सेवा के फाउंडेशनल वैल्यूज में हमें इतनी सारी चीजें पढ़नी होती हैं, ये सब यूपीएससी में दिया हुआ है। अब यदि हम देखें, इसको थोड़ा डिकोड करें हम, क्या क्या इसमें पढ़ेंगे भाई और क्या क्या पढ़ेंगे, ये तो यूपीएससी ने दे दिया है ऑलरेडी। यहाँ पे सिविल सेवकों के लिए आवश्यक अभिरुचि, सिविल सेवकों के लिए आवश्यक एप्टीट्यूड कैसा होना चाहिए, वो एप्टीट्यूड कैसे विकसित किया जा सकता है, उसकी क्या क्या चुनौतियां हैं, उसके क्या क्या एप्लीकेशंस हैं, इनको हमें देखना पड़ेगा। यानी सिविल सेवकों के लिए आवश्यक एप्टीट्यूड को देखना पड़ेगा। सिविल सेवाओं के मूलभूत मूल्य तो मैंने आपको बता दिए थे, साथ ही कुछ अन्य मूल्य भी हमें यहाँ पे पढ़ने पड़ेंगे। ये मूल्य यूपीएससी ने दिए, ये हमें हमने डिकोड किए। जैसे हमने सिविल सेवा में जवाबदेही, अकाउंटेबिलिटी को पढ़ना पड़ेगा, हमें तटस्थता को, न्यूट्रलिटी को पढ़ना पड़ेगा, हमें गुमनामी जिसे एनोनिमिटी बोलते हैं, अनामता का सिद्धांत कि सिविल सेवक कुछ करे तो ढिंडोरा ना पीटे, अनामता का सिद्धांत काम करता है सिविल सेवाओं में। इसके साथ ही सत्यनिष्ठा हमें पता ही है, विनम्रता, ह्यूमिलिटी होनी चाहिए, आपके अंदर विनम्रता होनी चाहिए। आपने बहुत सारे सिविल सर्वेंट्स को एग्जाम्पल देखा होगा, पब्लिक पे हाथ उठा देते हैं, है ना, पब्लिक से तू तड़ाक तरीके से बात करते हैं। तो ये सिविल सेवा के फाउंडेशनल वैल्यूज नहीं है और कहीं ना कहीं एप्टीट्यूड में सुधार करने की जरूरत है, है ना। तो विनम्रता, ह्यूमिलिटी को हमें डिटेल से पढ़ना पड़ेगा, अनुकूलनशीलता, इसके साथ ही प्रिजर्वेंस, दृढ़ता। ध्यान रखिएगा यहां से प्रिजर्वेंस से अलग क्वेश्चन बन सकता है, अकाउंटेबिलिटी से अलग क्वेश्चन बन सकता है, न्यूट्रलिटी से अलग क्वेश्चन बन सकता है। तो इस तरीके से आपको एप्टीट्यूड के साथ ही जो सिविल सेवा के मूल्य हैं उनको डिटेल से पढ़ना पड़ेगा। जैसे और भी हैं इसमें, निष्पक्षता हो गया, गैर पक्षपात तो लिखा ही हुआ है, ये सहिष्णुता और करुणा हो ही गया, और सिविल सेवा द्वारा समाज में क्या योगदान दिया जा सकता है।
अब जाके आपका जो एप्टीट्यूड वाला पार्ट था वो कंप्लीट होगा। ठीक है बच्चे, यहाँ पे आप यदि देखोगे तो इसमें तीन चार मुद्दे थे और यदि हम इसको डिकोड करें तो इसमें बहुत सारी चीज़ें आ गई। क्या इनके एप्टीट्यूड हैं, क्या मूल्य हैं, accountability, neutrality, anonymity, humility, integrity, perseverance, इसके साथ ही निष्पक्षता, गैर पक्षपात, सहिष्णुता, करुणा। अब आपको दुनिया भर के टर्म्स तो यहीं पे मिल गए। और सिविल सेवकों का समाज में क्या योगदान है, इसको आप देखोगे तब जाके आपका एप्टीट्यूड वाला जो पार्ट है वो अच्छे से कंप्लीट होगा। अब जैसे यहाँ पे आप देखो, इन शब्दों की आपको एक सूची बनानी है और इन शब्दों का प्रयोग आप अपने आंसर को बेहतर बनाने में, अपने मार्क्स को आधे आधे नंबर बढ़वाने में कर सकते हो। अगर आपको इन सारे शब्दों की सटीक परिभाषाएं पता है, इनमें डिफरेंसेस पता है, कई बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं सत्यनिष्ठता और ईमानदारी में क्या फर्क है, ठीक है। तो अलग अलग definitions with graphs, with diagrams, with examples, ये आपका होमवर्क है, ये आपको काफी आगे लेके जा सकता है। जैसे यहाँ पे कुछ कुछ चीजें, जैसे सत्यनिष्ठा है, निष्पक्षता है, गैर पक्षपात है, वस्तुनिष्ठा है, जनसेवा के प्रति समर्पण है, सहानुभूति है, सहनशीलता है, समानुभूति और सहानुभूति में क्या अंतर है, समानुभूति और सहानुभूति में क्या अंतर है, तो ये डिफरेंसेस पता होना चाहिए। कमजोर वर्ग के प्रति संवेदना, और इस क्षेत्र को कवर करने के लिए शासन में नैतिकता का उल्लेख, जहां पे ध्यान रखिएगा नोलन समिति, एक नोलन समिति है जिसको आप एथिक्स में प्रयोग करेंगे, कहीं के भी नोट्स देखेंगे तो नोलन समिति की जो सिफारिशें हैं उन सिफारिशों का आप प्रयोग बार बार कर सकते हैं। और नोलन समिति की सिफारिशों में यही गुण दिए गए हैं कि भाई सिविल सेवकों में ये गुण लेके आओ, तब जाके सिविल सेवक बेहतर तरीके से काम करेंगे। एथिक्स की जरूरत क्यों पड़ी, अभी मैं ई आई पे आऊंगी तो बताऊंगी आप लोगों को। तो चार टॉपिक कंप्लीट हुए आप लोगों के, बता दो एक बार। सबसे पहले हमने नैतिकता, मानवीय इंटरफेस और ह्यूमन वैल्यूज को डिटेल से समझ लिया। ह्यूमन वैल्यूज के बाद हमने एटीट्यूड देख लिया। एटीट्यूड के बाद हमने एप्टीट्यूड और सिविल सेवा के फाउंडेशनल मूल्यों को मूल्यों को समझ लिया। और एप्टीट्यूड के बाद हम आएंगे भावनात्मक बुद्धि पे, इमोशनल इंटेलिजेंस, ई आई भी बोलते हैं इसको। बताओ कोई दिक्कत? कितना मजा आता है ना आप लोगों को आपस में चैट करने में, है ना। हमने नहीं किया यार, हमसे छूट गया ये सब, क्योंकि हमारे ज़माने में ऑनलाइन एजुकेशन थी नहीं। मतलब एक एक्सपीरियंस लेके देखना चाहिए था। पढ़ लो भाई, पढ़ लो, ठीक है।
बाद में हेल्प ले लेना, अभी मैं फिर बोलूंगी, एकदम शांत चित्त मन से पढ़ाने के लिए प्रकट हुई थी, कृपया करके इस तरीके की वार्तालाप ना कीजिए। आते हैं इमोशनल इंटेलिजेंस, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस इमोशनल इंटेलिजेंस के ऊपर सीधे सीधे थ्योरी में भी क्वेश्चन बन सकता है और आपका जो सेकंड पार्ट है उसमें तो आपको केस स्टडीज वगैरह हैं, केस स्टडीज में आपको ई आई का प्रयोग करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे बेसिकली दो बातें दी गई हैं, एक तो भावनात्मक बुद्धिमत्ता, इमोशनल इंटेलिजेंस की अवधारणाएं क्या हैं इसको समझाना है, साथ ही प्रशासन में और शासन में भावनात्मक बुद्धि यानी इमोशनल इंटेलिजेंस की उपयोगिता क्या है और इसका एप्लीकेशन कहां कहां कर सकते हैं, इतना कह के छोड़ दिया गया है। अब हम भावनात्मक बुद्धि को जब डिकोड करेंगे तो भाई हमें यह समझना पड़ेगा कि भावनात्मक बुद्धि क्यों, इमोशनल इंटेलिजेंस क्यों, खाली इंटेलिजेंस क्यों नहीं। तो इसके पीछे हमें थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा। भाई इंटेलिजेंस से क्या हुआ, इंटेलिजेंस से मैथमेटिकल रीजनिंग, इंजीनियरिंग ये सब मजबूत हुआ, उत्पादन बढ़ा, लेकिन क्या इंटेलिजेंस से ही हम उत्पादन को बेच पाएंगे, वस्तुओं को बेच पाएंगे? नहीं बेच पाएंगे। उसके लिए हमें इमोशनल इंटेलिजेंस की जरूरत पड़ेगी। तो इमोशनल इंटेलिजेंस आप जैसे प्रशासन में ही ले लो, तो प्रशासन में हम खाली केवल इंटेलिजेंट लोगों को भेज दें, ऐसे निष्ठुर लोगों को जिनको जनता के दर्द से, जनता की तकलीफों से कोई फर्क नहीं पड़ता, तो क्या ऐसा शासन बेहतर काम कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। इसलिए जरूरत पड़ी कि इंटेलिजेंस के साथ साथ हमें इमोशनल इमोशनल को भी, इमोशंस को भी जोड़ना पड़ेगा। इसलिए इसे ई आई पे हमने बल दिया, यानी इमोशनल इंटेलिजेंस को वर्तमान समय में हम या पूरी दुनिया बढ़ावा दे रही है। ठीक है, तो इसको डिटेल से समझे। पहले सबसे पहले हमें ये देखना पड़ेगा कि जो बुद्धिमत्ता थी ये अकेले अपर्याप्त क्यों थी। बुद्धिमत्ता अकेले अपर्याप्त क्यों थी, यानी हमें बुद्धिमत्ता की कुछ कमियां देखने को मिलेंगी। इसकी कमियां देखेंगे तब हम देखेंगे कि भाई बुद्धिमत्ता की अकेले काफी सारी कमियां हैं, इसलिए हमें भावनात्मक बुद्धिमत्ता चाहिए। तो भावनात्मक बुद्धिमत्ता यानी ई आई यानी इमोशनल इंटेलिजेंस क्या है ये देखेंगे। इमोशनल इंटेलिजेंस की अवधारणा क्या है, तो क्या है कि अवधारणा को जब समझेंगे तो इमोशनल इंटेलिजेंस क्या है, अपनी भावनाओं की समझ हो व्यक्ति को, दूसरों की भावनाओं की समझ हो व्यक्ति को, साथ ही भावनाओं का प्रबंधन करना आता हो व्यक्ति को और मोटिवेट करना आता हो, है ना। ये बेसिकली तीन इन अवधारणाओं को बहुत डिटेल है ये अवधारणा। तो बेसिकली इमोशनल इंटेलिजेंस क्या है, इसकी अवधारणा क्या है, इस इमोशनल इंटेलिजेंस के मॉडल कौन कौन से हैं, मॉडल को देखना पड़ेगा, और इमोशनल इंटेलिजेंस की उपयोगिताएं क्या हैं और इसके अनुप्रयोग क्या हैं।
यदि हम एक एक करके देखें इसके मुख्य घटक, वही संज्ञानात्मक, भावनात्मक और व्यवहारात्मक इमोशनल इंटेलिजेंस के तीन घटक होंगे। नौकरशाही में, विशेष तौर पे नौकरशाही में ईआई का महत्व क्या है, तो इसके इंपॉर्टेंस को देखना पड़ेगा और इसकी प्रासंगिकता को देखना पड़ेगा कि वर्तमान में क्या प्रासंगिकता है ईआई की। और यदि मैं इसके एप्लीकेशन की बात करूं तो भाई जब हम ईआई की बात करते हैं कि किसी सेवक में भावनात्मक बुद्धिमत्ता है कि नहीं, तभी तो वो नियंत्रण क्रोध पे, अपनी अनैतिक इच्छाओं पे, जो धन जमा करने की इच्छा होती है किसी भी व्यक्ति के सिविल सर्वेंट बनते ही कि सात पीढ़ियां बैठ के खाएं, इस तरीके की इच्छाओं पे नियंत्रण कर पाएगा। इमोशनल इंटेलिजेंस होगी तभी तो, तभी इमोशनल इंटेलिजेंस होगी तभी तो वो दूसरों की के प्रति करुणा दर्शा पाएगा, सहानुभूति दिखा पाएगा, समानुभूति दिखा पाएगा। और जब इमोशनल इंटेलिजेंस होगा तभी तो वो व्यक्ति उनके हित में निर्णय ले पाएगा, तभी तो लोकतंत्र सफल होगा, तभी तो समाज समृद्ध होगा, है ना। तो इमोशनल इंटेलिजेंस क्या है, अवधारणा क्या है, मॉडल क्या है, निर्माण कैसे होता है, इसके घटक क्या हैं, इसका इंपॉर्टेंस क्या है, इसकी प्रासंगिकता क्या है और इसके एप्लीकेशंस क्या हैं, इनको हमें डिटेल से समझना पड़ेगा। जैसे भावनात्मक बुद्धि व्यक्ति को कैसे प्रभावित करती है। जिस व्यक्ति के पास इमोशनल इंटेलिजेंस है, अपनी भावनाओं का समझना, दूसरे की भावनाओं का समझना, उनका प्रबंधन करना, तभी व्यक्ति दूसरों के प्रति समानुभूति रख पाएगा, उनसे संबंधित निर्णय निर्माण को बेहतर कर पाएगा, स्ट्रेस मैनेजमेंट कर पाएगा, अपना मूल्यांकन कर पाएगा कि मैं सही दिशा में हूं कि गलत दिशा में हूं। इसके साथ ही उत्तरदायित्व उसी व्यक्ति का बढ़ेगा, नेतृत्व क्षमता बढ़ेगी, ज्यादा लोकतांत्रिक हो पाएगा और वही व्यक्ति लक्ष्य को प्राप्त कर पाएगा। तो इमोशनल इंटेलिजेंस के तो सिविल सर्विसेज में बहुत ज्यादा प्रासंगिकता है भाई, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस है इमोशनल इंटेलिजेंस का वर्तमान में। क्यों जरूरत पड़ी? इसीलिए तो जरूरत पड़ी, ठीक है। इसके साथ ही भावनात्मक बुद्धि की कुछ आलोचना के बिंदु भी हम देख लेंगे कि कहां कहां पे। अब यदि हम इसको एप्लीकेशन देखें तो भावनात्मक बुद्धिमत्ता की तीन प्रक्रियाएं होती हैं। अपनी भावनाओं को समझे, उन पर नियंत्रण करे, दूसरे की भावनाओं को समझे, उन पर नियंत्रण करे और समस्या को वास्तविक और प्रभावी ढंग से हल करने के अनुसार काम करे। और जो इमोशनल इंटेलिजेंस का है मुद्दा, इससे भाग एक में भी क्वेश्चन बनते हैं यानी थ्योरी वाले में भी, और भाग दो यानी आपके केस स्टडीज में भी सीधे सीधे क्वेश्चन यहां से बनते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ई आई वाला टॉपिक भी खत्म होता है। तो भावनात्मक बुद्धि में अब आपके पास कमी है एग्जाम्पल्स, मतलब आप क्या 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 पढ़ोगे, क्या है अवधारणा, मैं रिपीट कर चुकी हूं, देख लेना। समझ में आ गया इमोशनल इंटेलिजेंस।
क्या बोल रहे हो पीडीएफ में सक... अरे पीडीएफ तो मिलेगा ही भाई, पीडीएफ तो मिलेगा ही, क्यों टेंशन ले रहे हो? ये पूरा सिलेबस डिकोड किया हुआ पीडीएफ आपको मिल जाएगा lalitadhaiya academy Telegram channel पे, टेंशन मत लो। शुरू में बताया टेलीग्राम चैनल मैंने। इसके साथ ही बीच में मैं एक बार और बता दूं, आज लास्ट डेट है, मतलब आज से बैच शुरू हो रहा है। यदि एडमिशन लेने का मन है तो कोड यूज कर लेना L D live, L D L I V E, ठीक है। studyiq की ऐप या वेबसाइट पे जाके आप एडमिशन ले सकते हैं, या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक होगा, उस लिंक पे जाना, एल डी लाइव का प्रयोग करना और एडमिशन ले लेना। अब अगला मुद्दा आता है नैतिक विचारक और दार्शनिक, भारत के नैतिक विचारक और दार्शनिक और विश्व के नैतिक विचारक और दार्शनिक। ये लिख के छोड़ दिया है यूपीएससी ने। अब कौन कौन से दार्शनिक हमारे लिए, क्या बोल रहे हो रुद्रांशी, माँ का इमोशनल इंटेलिजेंस बहुत तेज होता है बच्चों की प्रॉब्लम को तो बिल्कुल सही बात है, इमोशनल इंटेलिजेंस तो और काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, मैंने बताया ना दोनों जगह इंपॉर्टेंस है इसका। एनीवे अब अगला है क्या क्या दार्शनिक है। तो भाई यदि हम भारतीय विचारकों की बात करें तो हमें कौन कौन पढ़ने पड़ेंगे, तो सबसे पहले तो भाई गांधी जी को छोड़ ही नहीं सकते हैं, एस राधाकृष्णन को देखना है, रविंद्रनाथ टैगोर को देखना है, सरस्वती दयानंद सरस्वती की जी को देखना है, इसके साथ ही महादेव गोविंद रानाडे, श्री अरविंदो, स्वामी विवेकानंद, सरदार पटेल, बुद्ध, भीमराव अंबेडकर जी, राजा राम मोहन राय, मदर टेरेसा, टी एन सेशन, ये प्रशासक के तौर पे इनका हम प्रयोग कर सकते हैं, और ई श्रीधरन, ये बेसिकली एक बेहतर प्रशासकों के एग्जाम्पल हैं, चाहे टी एन सेशन हो चाहे ई श्रीधरन हो, ठीक है। तो ये सारे थिंकर्स या विचारक या नेता या प्रशासक आपको पढ़ने पड़ेंगे यदि मैं इंडियन फिलोसोफर्स की बात करूं, भारतीय विचारकों की बात करूं तो मिनिमम है ये जो आपको पढ़ना। अभी मैं जॉन लॉक भाई भारतीय नहीं है, वो अभी आएगा, पेशेंस रखना जरूरी है जिंदगी में भाई, बिना पेशेंस कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है। चलो अब यदि हम विश्व विचारकों की बात करें तो विश्व विचारकों में हमें क्या क्या पढ़ना पड़ेगा, तो भाई प्लेटो, अरस्तु, सुकरात, बैंथम, उपयोगितावाद तो पूरा डिटेल से पढ़ना ही है, जे एस मिल का बहुत इंपॉर्टेंस है, हॉब्स को देख लेना है, जॉन लॉक को देखना है, रूसो को देखना है, जॉन रॉल्स को देखना है। जॉन रॉल्स पे 2016 में सीधा सीधा क्वेश्चन बना था, पर्दे के पीछे की अवधारणा जो इनकी है, है ना, तो ध्यान रखिएगा जॉन रॉल्स। इसके साथ ही इसको क्या हो गया भाई, ऐसा मत कर, चलते चलते थम गया।
कर लो बात, एक मिनट का समय दो, तब तक आप लोग बातें करो जैसे हमेशा करते हो। कमेंट पे हाय हेलो पूछो, मैं एक बार इसके सेल वेल चेंज करके देखती हूँ। आज इसे मैं दिखवा ही लूँगी यार, मैंने फ़ोन भी किया था कुछ। हो गया हो गया हो गया, मैं तो डर ही गई थी। ठीक है, अब यदि हम इसमें और देखें तो कांट, कांट को पढ़े बिना आप एथिक्स में जा ही नहीं सकते हो। हेगल को देखना पड़ेगा, कन्फ्यूशियस विचारधारा को, कार्ल मार्क्स को और एडम स्मिथ को। ये मिनिमम है जो आपको देखने ही देखने पड़ेंगे विश्व विचारकों में। ठीक है, अब अगला मुद्दा है भारतीय और विश्व नेताओं को यदि हम बात करें तो इसमें कुछ जैसे Mahatma Gandhi, Benjamin Franklin, Martin Luther King, Nelson Mandela, Swami Vivekananda, Abraham Lincoln, Mother Teresa, ये बेसिकली भारतीय और विश्व नेता के तौर पे हमें इनको अलग से पढ़ना पड़ेगा। तो ये पूरी लिस्ट मैंने दे दी है, इस लिस्ट को आपको अच्छे से समझ के पढ़ना पड़ेगा, इनके विचारों को अप्लाई कहाँ कर सकते हैं। और यदि आपने थिंकर्स को पढ़ा तो ज़रूरी नहीं है जहाँ पे थिंकर पूछा जाए वहीं पे उसका एप्लीकेशन करना है। आपने यदि पढ़ा है तो आप कहीं समानता वाले क्वेश्चन में भी थिंकर की किसी बात को ऐड कर सकते हो, थिंकर्स के किसी विचार को ऐड कर सकते हो, केस स्टडीज में भी थिंकर का प्रयोग कर सकते हो। तो यहाँ से आपका जो एथिक्स का फाउंडेशन है वो और ज़्यादा मजबूत हो जाएगा जब आप थिंकर्स को प्रिपेयर करोगे तो। ठीक है, अब अगला मुद्दा है सिविल सेवा मूल्य। तो सिविल सेवा मूल्य में हमें कुछ कुछ चीजें और देखनी पड़ेंगी, जैसे जवाबदेही, नैतिक शासन, ये दिया हुआ है यूपीएससी ने, जवाबदेही है, एथिकल गवर्नेंस है, शासन व्यवस्था में नैतिक और नैतिक मूल्यों का सुदृढ़ीकरण कैसे करें भाई, शासन व्यवस्था में नैतिक मूल्यों की मजबूती कैसे विकसित करें सिविल सेवकों के अंदर, क्योंकि जब तक सिविल सेवकों के अंदर नैतिक मूल्यों को मजबूती से स्थापित नहीं किया जाएगा तब तक ये जवाबदेही, ये तटस्थता, ये ईमानदारी, सत्यनिष्ठा, ये खाली केवल आदर्श बन के रह जाएंगे, है ना। इसलिए जरूरी है इन मूल्यों का सुदृढ़ीकरण किया जाए सिविल सेवकों में। साथ ही इसमें अंतरराष्ट्रीय संबंधों और फंडिंग में, वित्त पोषण में नैतिक मुद्दे भी देखने पड़ेंगे। वित्त पोषण के नैतिक मुद्दे भी आपके एथिक्स का पार्ट है, और कॉर्पोरेट प्रशासन। अब यदि मैं इसको डिकोड करूं तो क्या-क्या देखना है, तो सबसे पहले तो लोक प्रशासन में मूल्य और नैतिकता का इंपॉर्टेंस क्या है, है ना। लोक प्रशासन में नैतिकता का इंपॉर्टेंस क्या है, मूल्य का इंपॉर्टेंस क्या है, सार्वजनिक संस्थानों की नैतिक चिंताएं क्या-क्या हैं, कौन सी चिंताएं हैं जिनके चलते नैतिकता मूल्य समावेशित नहीं हो पा रहे हैं सार्वजनिक संस्थानों में, है ना। इसके साथ ही निजी संस्थानों की नैतिक चिंताएं क्या-क्या हैं, सार्वजनिक और निजी संस्थाओं में नैतिक दुविधाएं क्या हैं, डायलेमाज, यहां से अलग से क्वेश्चन बनता है। और डायलेमाज का प्रयोग आपकी केस स्टडीज में भर, जब आप इसकी समझ कर लोगे तभी आप केस स्टडीज में इसका प्रयोग कर पाओगे, इसको अप्लाई कर पाओगे, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा डायलेमाज में बहुत ज्यादा ये समझना जरूरी है। साथ ही आपको कुछ कुछ चीजें पढ़नी पड़ेंगी, जैसे नैतिक मार्गदर्शन यानी एथिकल गाइडेंस के स्रोत के तौर पे कानून कैसे काम करते हैं, रूल्स यानी नियम कैसे काम करते हैं और रेगुलेशंस कैसे काम करते हैं। एथिकल गाइडेंस के तौर पे कानूनों का क्या योगदान है, रूल्स का क्या योगदान है, इसके साथ ही रेगुलेशंस का क्या योगदान है, अलग-अलग पढ़ना पड़ेगा आप लोगों को। इसके साथ ही हम देखें अकाउंटेबिलिटी और नैतिक शासन यानी एथिकल गवर्नेंस में नैतिकता और नैतिक मूल्यों को मजबूत कैसे बनाएं, जो पहला पार्ट था, है ना, ये था ना जवाबदेही और नैतिक शासन, तो इनको मजबूत कैसे बनाएं नैतिक मूल्यों को। अंतरराष्ट्रीय संबंधों में नैतिक निर्णय और फंडिंग में कैसे हम एथिक्स को जोड़ें, अंतरराष्ट्रीय संबंधों में कैसे एथिक्स को जोड़ें। साथ ही अंतरराष्ट्रीय संबंध और नैतिक जिम्मेदारी की अवधारणा, अंतरराष्ट्रीय संबंधों और नैतिक जिम्मेदारी, मोरल, मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी की अवधारणा, जैसे रशिया यूक्रेन वार है, जैसे कोविड नाइनटीन में जो बेसिकली क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी थी अलग अलग देशों की, है ना, तो यहां से एथिक्स से जुड़ के क्वेश्चन आ सकता है। अंतरराष्ट्रीय संगठनों के कामकाज में नैतिकता का योगदान, इसके साथ ही कॉरपोरेट प्रशासन क्या होता है डिटेल से देखना है। कॉरपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व सीएसआर, कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के मॉडल कौन कौन से हैं, अच्छे कॉरपोरेट प्रशासन के लिए विश्व बैंक ने क्या क्या कदम उठाए हैं, भारत में कॉरपोरेट सरकार के लिए क्या क्या मानदंड निश्चित किए गए हैं, क्या क्या कदम उठाए गए हैं कॉरपोरेट प्रशासन को बेहतर बनाने के लिए, व्यावसायिक नैतिकता की अवधारणा क्या है। इतना जब हम पढ़ेंगे तब जाके सिविल सेवा के जो मूल्य हैं इनको हम कंप्लीट कर पाएंगे, जिसमें जवाबदेहिता, एथिकल गवर्नेंस, मूल्यों का सुदृढ़ीकरण कैसे किया जाए, अंतर्राष्ट्रीय संबंध, वित्त पोषण में नैतिक मुद्दे, कॉरपोरेट प्रशासन, डायलेमाज वगैरह, और एथिकल गाइडेंस के स्रोत में रूल, ये क्या नाम है, कानून, रूल्स एंड रेगुलेशंस का क्या योगदान है, और ये सारी चीजें हम पढ़ेंगे तब जाके हमें कॉरपोरेट प्रशासन से संबंधित भारत ने क्या नियम है, विश्व बैंक के क्या है, कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, तब जाके ये ये टॉपिक ना एक तरीके से हम ये कह सकते हैं थोड़ा सीधा सीधा गवर्नेंस से जुड़ जाता है, ठीक है। तो हमें बहुत अच्छे से इस टॉपिक को कंप्लीट करना है। थोड़ा कठिन भी लगता है स्टूडेंट्स को, लेकिन यहाँ से अगर आपने ठीक ठाक लिख लिया तो ठीक ठाक नंबर आ जाते हैं।
अरे इंग्लिश लिखना यहाँ पे भाई ज़रूरी था। अब जैसे मान लो मैंने इंग्लिश के साथ हिंदी भी लिखी है, लेकिन इंग्लिश लिखना इसलिए ज़रूरी था कि कई बार इंग्लिश और हिंदी की जो ट्रांसलेशन है वो लगभग सेम ही होती है। लास्ट टॉपिक हमारा बच गया, शासन में ईमानदारी, प्रोबिटी इन गवर्नेंस। कैसे लेके आए हम शासन में ईमानदारी? तो यहाँ पे तीन चार चीज़ें, मतलब काफ़ी सारी चीज़ें यूपीएससी ने भी दे रखी हैं जिनको हम थोड़ा डिकोड कर लेंगे। देखो, एक तो शासन में ईमानदारी, सार्वजनिक सेवा की अवधारणा। शासन में ईमानदारी को समझना पड़ेगा। शासन का और ईमानदारी का दार्शनिक आधार क्या है, यानी जो हम ईमानदारी ईमानदारी चिल्लाते हैं इसका दार्शनिक आधार क्या है। अब ईमानदारी आएगी कैसे, इसके लिए आपको प्रयास नहीं करने, मतलब मैं ये बोल रही हूँ आपको पॉइंट नहीं ढूंढने, यूपीएससी ने अपने आप पॉइंट दे रखे हैं कि भाई ईमानदारी आएगी कैसे। तो ईमानदारी आएगी सूचना साझा करने से, पारदर्शिता से। पारदर्शिता होगी ईमानदारी आएगी। राइट टू इंफॉर्मेशन होगा, सूचना साझा की जाएगी तो ईमानदारी आएगी। राइट टू इंफॉर्मेशन से आएगी। नैतिक आचार संहिता से ईमानदारी आएगी। कोड ऑफ कंडक्ट से ईमानदारी आएगी। नागरिक चार्टर को आपको पढ़ना है, वर्क कल्चर को आपको पढ़ना है, सेवा वितरण की गुणवत्ता बेहतर हो इसको आपको अच्छे से देखना है, सार्वजनिक धन का उपयोग सही दिशा में हो, ऐसा ना हो कि भाई बाढ़ आई है कहीं पे और सार्वजनिक धन कहीं करोड़ मिल गए और डीएम ने सोचा यही मौका है दबोच लेते हैं। तो सार्वजनिक धन का उपयोग बेहतर तरीके से हो, ये देखना पड़ेगा ना। इसके साथ ही भ्रष्टाचार की क्या-क्या चुनौतियां हैं, ये आपका यूपीएससी के सिलेबस में ही दिया हुआ है। यानी ईमानदारी को कैसे सार्वजनिक संस्थानों में स्थापित किया जा सकता है, उसके लिए क्या-क्या प्रयास होने चाहिए। तो प्रयास तो साथ सीधे-सीधे यहीं पे लिखे हैं, चाहे वो राइट टू इंफॉर्मेशन हो, सिटीजन चार्टर हो, कार्य संस्कृति वर्क कल्चर बेहतर करना हो, गुणवत्ता बेहतर करनी हो, सूचना साझा करनी हो, पारदर्शिता है, नैतिक आचार संहिता है जिसे कोड ऑफ एथिक्स बोलते हैं। ठीक है, अब यदि हम इसको देखें, हम क्या-क्या पढ़ेंगे इसमें। लोक सेवा यानी पब्लिक सर्विस की अवधारणा क्या होती है भाई। सबसे पहले तो सेवा कर रहे हो ना, लोक सेवा की अवधारणा को समझना पड़ेगा ना। यहां तक किसी बच्चे का कोई डाउट है तो बता दो, फिर आऊंगी आगे, अभी थोड़ा बोझिल हो गया होगा। देखो इससे, इससे ना ज़्यादा डिकोड सिलेबस करने की ज़रूरत भी नहीं है, मैंने जितना डिकोड मैं कर सकती थी उतना डिकोड कर दिया है।
और यदि इस सिलेब अब मेरे हिसाब से जिस बच्चे ने पहले एथिक्स को थोड़ा सा देख रखा है उसको ये सिलेबस अच्छे से समझ में आ रहा होगा। जिसे एथिक्स का ई भी नहीं आता वो भी एक बार सिलेबस तो सुनी लो कि क्या क्या है, उसके बाद आप देख लेना। भाई सबसे पहले तो सिलेबस ही देखोगे, उसके बाद ही तो किताब में जाके देखोगे, हाय रे ये एथिक्स कहाँ से आ गया, ये इंटीग्रिटी क्या है, ट्रांसपेरेंसी क्या है, अकाउंटेबिलिटी क्या है, बर्बाद हो गए हम तो, हमें तो पता ही नहीं है कुछ है। तो सबसे पहले तो सिलेबस ही समझना पड़ेगा, सिलेबस में ही ये वर्ड्स आपको देखने पड़ेंगे, कहाँ है, क्या है, कितने टॉपिक्स हैं, है ना। ठीक है, क्लियर, तो बहुत बढ़िया। अब यदि हम इसमें देखें शासन में ईमानदारी में हम यदि डिकोड करें तो हमें क्या क्या देखना पड़ेगा। तो भाई पब्लिक सेवा की अवधारणा क्या है, शासन और सत्यनिष्ठा का दार्शनिक आधार जो कि हमने देखा था, सूचना पारदर्शिता, सूचना का अधिकार, आरटीआई। अब जब हम सूचना का अधिकार देखेंगे ना तो इस सूचना के अधिकार को डिटेल से देखेंगे। सूचना का अधिकार क्या है, इसकी खामियां क्या हैं, इसकी विशेषताएं क्या हैं, क्या क्या सुधार होने चाहिए, सिटीजन चार्टर क्या है, क्यों लागू नहीं हो पा रहा है, क्या ये विशेषताएं हैं, क्या कमियां हैं, कैसे बेहतर काम करेगा। तो एक एक को फिर डिटेल से देखना है हमें। मतलब केवल इतना नहीं है कि यहाँ पे लिख दिया इन्होंने फॉर एग्जाम्पल सिटीजन चार्टर, तो इस सिटीजन चार्टर के अपने आप में कई सारे आयाम खुलेंगे, कार्य संस्कृति के अपने आप में कई सारे आयाम खुलेंगे, है ना। तो ध्यान रखिएगा। इसके साथ ही सूचना का अधिकार, आरटीआई में खामियां और सुधार की सिफारिशें, सतर्क नागरिकों का बहुत बड़ा योगदान है शासन में नागरिकों से, शासन में ईमानदारी से संबंधित, तो यहाँ पे हमें विजिलेंट सिटीजन्स की अवधारणा को भी शामिल करना पड़ेगा। भाई केवल प्रशासकों पे ईमानदारी नहीं छोड़ सकते ना कि प्रशासक ईमानदार होके काम करेंगे, नागरिकों की भी तो जिम्मेदारी बनती है प्रशासकों को ईमानदार बनाने में। तो विजिलेंट सिटीजन्स की अवधारणा भी बहुत ज्यादा जरूरी है, तो इसको डिटेल से देखेंगे। सूचना साझा करना, ये ध्यान रखना। कोड ऑफ एथिक्स को यहाँ पे आप पढ़ोगे, code of ethics and code of conduct, इन दोनों के डिफरेंसेस को आप पढ़ोगे कि कोड ऑफ एथिक्स क्या होता है, कोड ऑफ कंडक्ट क्या होता है। साथ ही जो मंत्री हैं, विधायक हैं, सिविल सेवक हैं, रेगुलेटर्स हैं, न्यायपालिका है, उनके लिए कोड ऑफ कंडक्ट क्या क्या है, कैसे कोड ऑफ कंडक्ट ईमानदारी को प्रमोट करने में भूमिका निभाता है, कैसे कोड ऑफ एथिक्स की भूमिका है। तो code of conduct and code of ethics वगैरह आप यहीं पे डिटेल से पढ़ोगे। इसके साथ ही आप सिटीजन चार्टर की मैं बात बोल रही हूं तो सिटीजन चार्टर को बहुत डिटेल से पूरा, क्या कैसे कमियां, सुझाव, सुधार, कैसे हेल्प करेगा, सब कुछ। इसके साथ ही कार्य संस्कृति की अवधारणा को आपको पढ़ना पड़ेगा, वर्क कल्चर की अवधारणा क्या क्या है, भारतीय वर्क कल्चर की अवधारणा क्या है, दृष्टिकोण क्या है, कार्य संस्कृति में सुधार कैसे हो सकता है। भाई वर्क कल्चर का मतलब क्या, कब, मतलब वही।
ध्यान रखिएगा, five W plus one H, what, when, why plus how, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, सेवा वितरण की गुणवत्ता कैसे बढ़ा सकते हैं, सार्वजनिक निधि का उपयोग कैसे कर सकते हैं, निधि जारी करने और उपयोग में क्या-क्या समस्याएं आती हैं, और भारत में जो भ्रष्टाचार है उसका विस्तार, उसके आयाम, उसकी प्रतिक्रिया, यानी भ्रष्टाचार को डिटेल से देखना पड़ेगा हमें, उसके सारे आयामों को समझना पड़ेगा, उसके सारे विस्तार को समझना पड़ेगा, उस भ्रष्टाचार पे कैसी प्रतिक्रिया है उसको समझना पड़ेगा, भ्रष्टाचार एक सामाजिक बुराई के तौर पे कैसे है उसे देखना पड़ेगा, और कैसे हम भ्रष्टाचार को समाप्त करने में अलग-अलग व्यक्तियों का रोल है, मतलब व्यक्तियों नहीं संस्थाओं का, जिसमें सरकार का, नागरिकों का, रूल्स का, रेगुलेशंस का। सार्वजनिक जीवन में ईमानदारी, सिविल सेवकों के बीच भ्रष्ट आचरण और आधिकारिक कदाचार यानी ऑफिशियल मिसकंडक्ट इत्यादि को भी हमें डिटेल से देखना पड़ेगा कि ईमानदारी कैसे विकसित हो और हम जो कदाचार हैं अधिकारियों के उनको कैसे कम कर सकें। भ्रष्टाचार को उजागर करने, भाई भ्रष्टाचार को जब हम पढ़ेंगे ना तो फिर मैंने वही बताया, पूरा डिकोड करना पड़ेगा उसको। सिविल सोसाइटी ने क्या-क्या पहल की है भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए, विसल ब्लोअर अधिनियम की क्या भूमिका है, तो सिविल सोसाइटी देखनी पड़ेगी, विसल ब्लोअर देखना पड़ेगा। भ्रष्टाचार से निपटने में सरकार और शासन संस्थानों की क्या भूमिका है, सरकार क्या-क्या कर सकती है भ्रष्टाचार को से निपटने में, क्या-क्या आगे, क्या-क्या स्टेप उठाए हैं सरकार ने, है ना, शासन क्या कर रहा है। इसके साथ ही भ्रष्टाचार पर विभिन्न दृष्टिकोण और उनकी प्रभावकारिता, इतना पढ़ोगे तब जाके यानी आप इस मुद्दे को समझ गए होंगे। ये जो शासन में ईमानदारी वाला मुद्दा है, यूपीएससी ने अपने आप बता रखा है भाई इन इन माध्यमों से ईमानदारी आएगी, सुन लो। लेकिन आपको ये जो माध्यम मैंने बताए हैं ना, इनको बिल्कुल डिकोड करके पढ़ना पड़ेगा, बिल्कुल डिटेल में एक एक मुद्दे को, तब जाके आपका ये पूरा टॉपिक कंप्लीट होगा। ठीक है, यदि हम इसके उसकी बात करें तो नागरिक चार्टर, कार्य संस्कृति, सेवा वितरण की गुणवत्ता, सार्वजनिक धन का उपयोग, भ्रष्टाचार की चुनौतियां, तो इसमें सीधे सिटीजन चार्टर से क्वेश्चन पूछ सकता है यूपीएससी। साथ ही सिटीजन चार्टर के साथ साथ जो भी अन्य मुद्दे हैं, चाहे राइट टू, यहाँ पे तो जस्ट एक एग्जाम्पल लिखा हुआ है, जैसे राइट टू इंफॉर्मेशन है, वर्क कल्चर है, है ना, सूचना साझा करना है, विसल ब्लोअर एक्ट है, तो यहाँ से सीधे सीधे यूपीएससी क्वेश्चन पूछ सकता है। और साथ ही इन सब का प्रयोग हम कहाँ कर सकते हैं, केस स्टडीज में भी कर सकते हैं। मान लो कोई केस स्टडी भ्रष्टाचार उन्मूलन से संबंधित हो, तो भ्रष्टाचार उन्मूलन की दिशा में क्या-क्या प्रयास किए जा सकते हैं, ये यूपीएससी ने ऑलरेडी सेक्शन वन में बता रखा है जो मैंने आपको बताया, तो इसका प्रयोग आप सीधे-सीधे केस स्टडीज में भी कर सकते हो और करना ही चाहिए। ठीक है, और अगला मुद्दा है आपका सेकंड पार्ट है केस स्टडीज। केस स्टडीज का कोई सिलेबस नहीं है, ध्यान रखिएगा। छह केस स्टडीज के आसपास आती हैं आपकी, ये अलग अलग मुद्दों पे हो सकती हैं। फॉर एग्जाम्पल यदि मैं बात करूं इनकी तो लैंगिक मुद्दों पे हो सकती हैं, कॉरपोरेट शासन पे हो सकती हैं, भ्रष्टाचार के मुद्दों पे हो सकती हैं, आपदा प्रबंधन पे आपसे पूछा जा सकता है। आपदा प्रबंधन के साथ ही हम यदि बात करें तो महामारी जैसे कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन में कोई सिचुएशन दी जा सकती है कि भाई ऐसा ऐसा केस है, आपके सामने क्या क्या विकल्प हैं। तो इसके डायमेंशंस अलग अलग हैं, लेकिन आप केवल केस स्टडीज पढ़ के परीक्षा पास नहीं, मतलब केस स्टडीज में क्या पढ़ोगे, समझो इस बात को। जो हमने पार्ट वन में पढ़ा यानी थ्योरी में पढ़ा, उन सब का एप्लीकेशन ही, उन सब का ज्ञान ही हमें केस स्टडी में उड़ेलना होता है। यानी केस स्टडीज सेकेंडरी पार्ट है हमारी प्रिपरेशन का। सबसे पहले हम सिलेबस को समझते हैं, जो कि मैं समझा रही हूं हमें क्या क्या पढ़ना है भाई, और सिलेबस को समझने के अनुरूप हम उसकी प्रिपरेशन करते हैं, यानी जो हमारा थ्योरेटिकल पार्ट है उसको अच्छे से कवर करेंगे। जब हमारा ये पार्ट अच्छे से कवर हो जाएगा with concepts, with notes, with revision, उसके बाद फिर हम केस स्टडीज की प्रैक्टिस पे जाएंगे। ठीक है, तो मैं आपको एक बार मैं फिर से बता देती हूँ, ये एथिक्स का पार्ट वन, ये एथिक्स का पार्ट टू। एथिक्स के पार्ट वन में जो थ्योरी है जो मैंने आपको अभी बताई, ये सारा का सारा बेसिकली सात टॉपिक्स हैं इसमें, नहीं छह टॉपिक हैं और एक टॉपिक आपका यहाँ है। टोटल सात टॉपिक्स हैं एथिक्स में। एक टॉपिक आपका केस स्टडी हो गया और छह टॉपिक है यहाँ पे थ्योरी में, जो भी मैंने आपको अलग अलग करके बताए। दोस्तों यहाँ से 120 से 130 नंबर के क्वेश्चन आते हैं, यहाँ से भी 120 से 130 नंबर की केस स्टडीज आती हैं। यहाँ से 12-13 क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं हर साल, यहाँ से लगभग 6 केस स्टडीज देखने को मिलती हैं। यदि आप टाइम डिवाइड की बात करोगे तो लगभग 90 मिनट और लगभग 90 मिनट का समय आपको दोनों पे इक्वल टाइम डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए। वो फिर जब आप एग्जाम में जाओगे तो वहाँ डिसाइड करोगे कि आपको केस स्टडी पहले करनी है कि थ्योरी वाला पार्ट पहले करना है। लेकिन बहुत सारे टॉपर इस बात का सजेशन देते हैं कि केस स्टडी पहले करनी चाहिए, क्योंकि यदि हमारी केस स्टडी अच्छी हो जाती है, अटैम्प्ट अच्छे तरीके से अटैम्प्ट हो जाती हैं, तो मार्क्स हमारे हमें काफ़ी अच्छे मिलते हैं केस स्टडीज़ में। ठीक है, ध्यान रखिएगा। पहला काम तो यही है, पहला तो फॉर्मेट मैंने यही बता दिया। अगला आपको मैंने बोला था ना कुछ टिप्स बताऊंगी मैं आपको। टिप्स बताने से पहले एक बार फटाफट सिलेबस को देख लेते हैं भाई। मतलब मेरा ये है ना कि मैंने पढ़ाया है तो आपके टिप्स पे होना चाहिए। तो मुझे ये बताओ, पहला टॉपिक नैतिकता और मानव इंटरफेस और मानव मूल्य, बिल्कुल क्लियर। क्या क्या पढ़ना है, एटीट्यूड में क्या क्या पढ़ना है, एप्टीट्यूड में क्या क्या पढ़ना है, इमोशनल इंटेलिजेंस में क्या क्या पढ़ना है, नैतिक विचारक और दार्शनिक विचारकों में कौन कौन से थिंकर पढ़ने हैं, कौन से भारत के, कौन से विश्व के, सिविल सेवा मूल्य कौन कौन से हैं, कैसे कैसे उनको मजबूत किया जा सकता है, ये सारी बातें यहाँ पे पढ़नी है। और शासन में ईमानदारी, ये छह टॉपिक है मेन, और सातवां टॉपिक है केस स्टडीज का, जिनको मैंने काफी डिटेल में आप लोगों को बता दिया। अब हम आते हैं अगले मुद्दे पे कि भाई करना क्या है, है ना। एक तो मैंने आपको इनका डिस्ट्रीब्यूशन बता दिया कि किस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। दूसरा काम आपको क्या करना है, ध्यान से सुनना। ये जो आपके सत्तर अस्सी शब्दावलियां आपको पूरे एथिक्स में मिलेंगी, है ना, इनके इनके नोट्स बनाने हैं और कोई विकल्प है नहीं आपके पास। रटा रटाया किसी और के और का मत, मत पढ़ना, अपने एग्जाम्पल्स, आप हिंदू पढ़ते हो या फिर कोई आप हिंदू का एडिटोरियल सुनते हो या फिर कहीं समाचार सुनते हो, कहीं से आपको अलग अलग एग्जाम्पल्स मिल जाएं अलग अलग प्रशासकों के, नेताओं के, है ना। आप इतिहास से एग्जाम्पल्स उठा सकते हो, तो सत्यनिष्ठा, ईमानदारी, वस्तुनिष्ठता, है ना, इसके साथ ही नैतिकता, मूल्य, ट्रांसपेरेंसी, ये जितने भी मूल्य आपके एथिक्स के पेपर में हैं, इन सारे के सारे पे एक एक पेज का अपना पर्सनल नोट्स बना लो। पहला काम तो यही कर लो, ठीक है। किसी का कोई डाउट यहां तक? और इसी नोट्स में आप क्या कर सकते हो, फॉर एग्जाम्पल आपने सत्यनिष्ठा का नोट्स बना लिया, इस सत्यनिष्ठा से रिलेटेड कोई डायग्राम यूज कर सकते हो आप, ठीक है। इसके साथ ही आप एग्जाम्पल लिखो, तो ये आगे फॉर एग्जाम्पल आपने पारदर्शिता, इस तरीके से पहला काम तो आपको यही करना पड़ेगा। कर रहे हो, कितने बच्चों ने काम किया है? साथ ही आपको ये जितने भी वैल्यूज हैं इनकी प्रासंगिकता का पता होना चाहिए कि भाई इनकी प्रासंगिकता क्या हो गया, इनकी प्रासंगिकताएं क्या क्या हैं, इनकी प्रासंगिकता के साथ साथ सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इनके अनुप्रयोग क्या है, एप्लीकेशंस कहाँ कहाँ हैं इनकी। तो इन सारे मुद्दों पे आपके विचार एकदम क्लियर होने चाहिए, इनकी रेलेवेंस पे, इनकी इंपॉर्टेंस के ऊपर। थिंकर्स पे सीधे सीधे क्वेश्चन आते हैं, कई बार कोट बेस्ड क्वेश्चन आ जाते हैं कई बार, और थिंकर्स के नाम नहीं दिए हुए हैं, ये एक अजीब समस्या है। लेकिन थिंकर्स जितने मैंने बताए हैं लगभग उतने आप लोगों के लिए मोर देन सफिशिएंट है, लेकिन उतने तो आपको पढ़ने पड़ेंगे, क्योंकि जॉन रॉल्स पे भी क्वेश्चन आया है, मिल पे भी क्वेश्चन आया है, गांधी पे भी क्वेश्चन आया है, है ना, कांट पे क्वेश्चन आया है। तो आपको थिंकर्स अच्छे से पढ़ने पड़ेंगे, उनके कोट्स वगैरह भी देख लेना जो इंपॉर्टेंट कोट्स वगैरह होते हैं। इसके साथ ही एग्जाम्पल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एथिक्स में एग्जाम्पल्स का सबसे ज़्यादा खेल है, जो जितने बेहतरीन एग्जाम्पल्स लिखेगा। और एग्जाम्पल्स लिखने का मतलब ये नहीं होता है कि चार लाइन का एग्जाम्पल लिखेंगे सजा के, एक एक लाइन के एग्जाम्पल, डेढ़ डेढ़ दो दो लाइन के एग्जाम्पल तैयार करो। ये एग्जाम्पल आपको कहाँ से मिलेंगे? आपके परिवार से मिलेंगे, आपके समाज से मिलेंगे, आपके आपके खुद के व्यक्तिगत जीवन के अनुभवों से मिलेंगे।
आपके जीवन में कुछ एक्सपीरियंस हो सकते हैं, इतिहास से मिलेंगे, आपके धर्म से मिलेंगे, आपकी धार्मिक शास्त्रों से मिलेंगे, उपनिषद है, महाभारत है, रामायण है, कुरान है, है ना, अलग अलग मुद्दों से। इसके साथ ही आप कह सकते हो, आप न्यूज़पेपर पढ़ते हो तो न्यूज़पेपर से आपको करंट जो एग्जाम्पल्स हैं वो बिल्कुल अच्छे से मिल जाएंगे, और करंट एग्जाम्पल्स का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल होता है। ये सब होमवर्क आपको करना ही पड़ेगा। सार्वजनिक जीवन से कोई एग्जाम्पल ले सकते हो, ठीक है, व्यक्तित्वों से, कि कोई महान नेता है, सुधारक है, प्रशासक है, उनके जीवन से आप एग्जाम्पल्स कोट कर सकते हो। तो एग्जाम्पल्स का बहुत ही ज़्यादा रोल है एथिक्स में, ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। बता दो यहां तक किसी भी बच्चे को किसी भी प्रकार की दिक्कत? हाँ, बुक के लिए क्या करना, एक बुक आती है हिंदी मीडियम में, हिंदी मीडियम की आती है लेक्सिकन। आप लेक्सिकन को ना, मतलब ये बेस बुक मत बनाना, मतलब एथिक्स के लिए किसी बुक को बेस बुक बनाने की जरूरत नहीं है। आप टॉपर्स वगैरह के वो देखोगे, इंटरव्यूज वगैरह देखोगे, तो कई बार इसके लिए आप एक काम और कर सकते हो। जैसे आपने सत्य, आपने इंटीग्रिटी डाली, क्रोम पे डालना, इंग्लिश टू हिंदी कन्वर्ट होके आ जाता है। आपने इंटीग्रिटी इन यूपीएससी, उसको पूरा अलग अलग कोचिंग्स का मिल जाएगा आपको, इंग्लिश की कोचिंग का हिंदी में कन्वर्ट होके ट्रांसलेट होके मिल जाएगा, उस उसके माध्यम से नोट्स बना लो। ऐसे ही आप साठ सत्तर तो शब्दावलियां हैं, दो दिन लगेंगे, एक दिन का टारगेट बनाओ, चार घंटे बैठना है, कम से कम तीस चालीस शब्दावलियों को नोट डाउन कर लेना है। सबसे बेस्ट तरीका बता रही हूँ। उसमें जितनी आपकी बड़ी बड़ी इंग्लिश की कोचिंग्स हैं सबके नोट्स अवेलेबल हैं, सब इंग्लिश में मिल जाएंगे, और क्रोम पे इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेट होके आ जाएगा, विद एग्जाम्पल आ जाएगा, कुछ ग्राफ्स वगैरह डायग्राम्स वगैरह भी आपको मिल जाएंगे। तो एक ये तरीका हो सकता है तैयार करने का। लेक्सिकन की बुक को आप एक बार मतलब सरसरी निगाह से देख सकते हो कि अच्छा ये ये है, जो कि आपको सिलेबस में पढ़ा दिया मैंने क्या क्या पढ़ना है, मतलब ऐसे पढ़ना है, ये ये चीज़ें हैं, नैतिकता ये है, सत्यनिष्ठा ये है, ईमानदारी ये है, मतलब एक रीडिंग के लिए आप ले सकते हो। लेकिन केवल मैं ये कहूँ कि लेक्सिकन की बुक ही पढ़ लोगे और आपके 142 नंबर आ जाएंगे, 140 नंबर आ जाएंगे, वो पॉसिबल नहीं है। उसके लिए आपको खुद मेहनत करनी पड़ेगी, जैसा कि मैंने आपको बताया। एक काम और कर लेना, एक सूत्र और बता देती हूँ। जो टॉपर्स हैं, मान लो अगर आपको इंग्लिश समझ में आती है तो आप इंग्लिश मीडियम के टॉपर्स की टेस्ट सीरीज की कॉपी निकलवा लो। अगर इंग्लिश ठीक ठाक समझ में आती है तो टॉपर्स टॉप टेन की कॉपी निकालो, तीन चार बच्चों की कॉपी निकालो, ज्यादा नहीं। अगर इंग्लिश बिल्कुल ही नहीं समझ में आती तो हमारे हिंदी मीडियम के टॉपर्स भी हैं, रवि सिहाग है, इस बार दिव्या जो लड़की है, है ना, या और भी कई हिंदी माध्यम के टॉपर्स आपको देखने को मिलेंगे। इनकी विजन आईएएस की जो टेस्ट सीरीज होती है ना, उसमें कॉपी मिल जाएंगी इनकी, आराम से डाउनलोड हो जाती हैं। इनकी एथिक्स की कॉपी निकलवा लो, तीन तीन चार चार कॉपियां निकलेंगी। इन्होंने कैसे आंसर लिखे हैं, कैसे एग्जाम्पल दिए हैं।
इनकी एग्जाम्पल्स को ही नोट करके आप एग्जाम्पल बना सकते हो अपने। स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा ना थोड़ा। और एक बात ध्यान रखना एथिक्स के पेपर में लास्ट ईयर के क्वेश्चंस, पिछले जब से एथिक्स आया है लगभग दस साल के आसपास होने को आए, दस साल से एक दो साल, मतलब I think ग्यारह बारह में इंक्लूड हो गया था, तो ध्यान रखना टेन इयर्स आपको लगाने ही लगाने हैं। कोई भी ऐसा पब्लिकेशन जो आपको मार्केट में मिल जाए जिसमें पिछले दस सालों के एथिक्स के क्वेश्चन को सॉल्व करके दिया हुआ है, क्वेश्चन है आंसर है, एक एक ईयर के क्वेश्चन को सॉल्व करके दिया हुआ है, उसको एक बार जरूर पढ़ लेना, वो रामबाण सिद्ध होगा, क्योंकि क्वेश्चन घुमा फिरा के वही आते हैं। ये तीन स्मार्ट वर्क बता दिए हैं मैंने, ध्यान रखना। एक तो खुद के नोट्स, टॉपर्स की कॉपी, उनसे कुछ कुछ चुरा लो। भाई चुराना क्या है, हमें भी तो सिलेक्शन लेना है, उनकी मेहनत हमारी मेहनत को थोड़ा आसान बना देगी। सिंपल सी बात है, इसे चुराना थोड़ी ना कहेंगे हम, इसे तो हम ये कहेंगे कि उनकी मेहनत से हमारा उद्धार हो रहा है, है ना। एक ये काम कर लो। और तीसरा काम, जो पिछले सालों के एथिक्स के पेपर का सोल्ड यदि आपको मिल जाए, मार्केट में कई सारे अवेलेबल हैं, मैंने खुद देखे हैं, तो कोई भी सोल्ड उठाओ और उसके क्वेश्चन आंसर को जब आप एथिक्स को एक बार पढ़ पढ़ना शुरू करो, उससे पहले कम से कम क्वेश्चन को देख लो। आप आंसर नहीं देखना चाहते हो, कम से कम क्वेश्चन देख लो, आपको ना एक आइडिया लग जाएगा कि अच्छा ये रेंज है क्वेश्चन का, थिंकर से ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, एटीट्यूड से ऐसे क्वेश्चन है, एप्टीट्यूड से ऐसे हैं, इमोशनल इंटेलिजेंस से ऐसे जोड़ के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो आपका जो वहां पे क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। क्या बोल रहे हो बच्चे? हिंदी में भी अवेलेबल है? हाँ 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 हाँ, हिंदी में अवेलेबल है ना, मैंने कहा जैसे दिव्या मैम है या और भी है, वन वन ट्वेंटी प्लस जिसके भी नंबर आए हैं, आप उनकी कॉपी को उठाओ, उनसे कुछ कुछ नोट्स बनाओ, उनकी कॉपी को रख दो, उससे आपको आइडिया लग जाएगा ये लोग लिखते कैसे थे, क्या एग्जाम्पल देते थे कि भाई 120 प्लस नंबर आ गए, हमें इतना ही तो चाहिए, इतना ही तो करना है। और आपको इतना बता दूं कि जितनी मेहनत आप फर्स्ट सेकंड थर्ड पेपर में करते हो, यदि उतनी मेहनत आपने एथिक्स में कर ली, मतलब उसका सत्तर परसेंट मेहनत भी आपने एथिक्स में कर ली, तो उस पहले तीनों पेपर की तुलना में ये बहुत आपको कम से कम बीस तीस नंबर का लाभ आपको इस एग्जाम में मिल जाएगा। आपकी रैंक लगाने में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। साथ ही आपने यदि एथिक्स को अच्छे से पढ़ लिया, कवर कर लिया, तो जो आजकल फिलोसॉफिकल ऐसे आते हैं, है ना, आजकल दार्शनिक निबंध पूछे जा रहे हैं यूपीएससी में, तो जो फिलोसॉफिकल ऐसे हैं वो लिखने में भी आप काफी आगे रहेंगे, आपकी लेखनी में वो गहराई दिखेगी। लेकिन वो गहराई पहले अपने अंदर तो लेके आओ भाई, वो गहराई आएगी कैसे? जब आपने सिलेबस के हर एक बिंदु को अच्छे से कवर किया होगा, तब जाके वो।
काम बनेगा। इतनी बात समझ में आ गई आप लोगों को, करना क्या है। साथ ही कुछ एग्जाम्पल वेबसाइट है, जैसे बेटर इंडिया वेबसाइट है, बेटर इंडिया वेबसाइट पे काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स आपको मिल जाएंगे ब्यूरोक्रेट्स के, किस ब्यूरोक्रेट ने कौन सा काम किया, कहाँ, मतलब काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स आपको मिल जाएंगे वहाँ पे। एग्जाम्पल्स का खेला है यूपीएससी में, एथिक्स में विशेष तौर पे। और एग्जाम्पल्स की पूरी एक लिस्ट तैयार कर लो, कहाँ कौन सा ईमानदारी में किसका एग्जाम्पल देना है, सत्यनिष्ठा में किसका ईमानदार एग्जाम्पल देना है, है ना। इसके साथ ही अकाउंटेबिलिटी में किसका एग्जाम्पल देना है, ईगो डिफेंस में किसका एग्जाम्पल देना है। तो एग्जाम्पल्स की अपनी एक पाँच पाँच दस दस पेजेस की लिस्ट बना के रख लो। देखो यूपीएससी में कुछ कुछ काम हमें रेडीमेड करने पड़ते हैं, मतलब रेडीमेड काम तैयार हो और वहां जाके लिख लो। अगर आप सोचोगे मैं एथिक्स का आंसर लिखते लिखते उदाहरण सोचूंगा तो भाई उदाहरण नहीं याद आते, फिर एक ही एक ही दो उदाहरण याद आएंगे और वही उदाहरण हर क्वेश्चन में चलाओगे तो एग्जामिनर को लगेगा पागल हो गया है क्या, या मेरे को पागल समझता है, हैं एक ही उदाहरण को हर क्वेश्चन में। तो इसीलिए कुछ काम रेडीमेड करना जरूरी होता है। जैसे ऐसे ऐसे में भूमिका, निष्कर्ष, ये सब रेडीमेड आपके पास कम से कम चालीस पचास ऐसे का भूमिका वगैरह होना चाहिए, जो मेन मेन टॉपिक्स होते हैं। इस पे मैं क्लासेस लेके आऊंगी कभी, ऐसे की भूमिका को कैसे लिखना है, तो आप लोगों को मैं भूमिका लिखना सिखाऊंगी। उससे पहले मुझे ये बता दो, क्लास अच्छी लगी? एथिक्स का जो सिलेबस था, हाय तोबा कुछ है सिलेबस में, सात टॉपिक है गिने चुने, सातों टॉपिक के अंदर कुछ कुछ डिटेल से चीज़ें हैं। मैंने जितना मैं डिकोड कर सकती थी उतना मैंने डिकोड कर दिया। और मेरे ख्याल से मैं कल यूट्यूब पे ऐसे ही मैंने सोचा एक बार मैं नज़र मार लेती हूँ एथिक्स का कोई सिलेबस है क्या। मुझे एथिक्स का सिलेबस कहीं पे भी डिकोड किया हुआ पूरे यूट्यूब पे नहीं मिला, जो कि मुझे लगा थोड़ा चिंतनीय विषय है, क्योंकि एथिक्स इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट सिलेबस है भाई, पेपर का मतलब इतना इंपॉर्टेंट पेपर है तो इसका सिलेबस तो होना चाहिए बच्चों के पास डिकोड। तो मेरे हिसाब से ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा लाभ देगी। इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा lalitadhaiya academy Telegram channel पे, ध्यान रखिएगा इस टेलीग्राम चैनल पे इसका पूरा पीडीएफ आपको मिल जाएगा, आप वहां से नोट डाउन कर सकते हैं। इसके साथ ही आज से बैचेस शुरू होने वाले हैं, यहाँ आज से बैचेस शुरू होने वाले हैं। यदि एडमिशन लेना है तो कोड यूज़ कर लेना L D live, L D L I V E, इस एल डी लाइव कोड के साथ ये प्रीलिम प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू यानी पी टी टू इंटरव्यू की पूरी प्रिपरेशन मात्र उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे में आपकी पूरी हो जाएगी। बुझ गए? थम्स अप दे दो एक बार इसी बात पे। बहुत बढ़िया, हिटमैन इस बार टॉप करेगा, है ना, मुझे पूरा विश्वास है। बस लगे रहना, ये नहीं है कि मतलब चार दिन पढ़े और पांच दिन सोए।
है आपके अंदर काबिलियत है, जैसे कई सारे मैं क्यों हिटमैन का मतलब ये इस लड़के का नाम रामजपाल है, काफ़ी पुराना स्टूडेंट है मेरा, और ये लिख के भेजता है भाई आंसर, इसलिए मैं इसका नाम ले रही हूँ, लिख के आंसर भेजता है। कई सारे ऐसे बच्चे हैं जिन पे मुझे विश्वास है कि ये मेरा नाम रोशन करेंगे। ध्यान रखना, वो जीवन की सबसे बड़ी सफलता होगी, आपके जीवन की होगी ही, मेरे जीवन की भी होगी, ध्यान रखना। इसलिए मेरे को सफल करने के लिए ही पढ़ लो, ठीक है। तो मिलते हैं मंडे को। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।